Good evening everyone, welcome to the class 24। So स्वागत है आप सभी का periodic table के सेशन के अंदर, जो railway का एग्जाम देने वाले हर एक बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर वो बच्चे जो कि एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे ट्वेल्थ का बोर्ड हो या फिर कोई भी एग्जाम जिसमें science की वैल्यू बहुत ज्यादा पूछी जाती है, आपको ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ज्यादा पूछा जाएगा। इस टॉपिक से क्वेश्चन आपको बहुत सारे पूछे जाते हैं। Now the, uh, point is this कि इस periodic table के नीचे हमने वन शॉट लिखा हुआ है, क्योंकि वन शॉट का मतलब है कि आज के इन 200 क्वेश्चन के साथ आप पूरे periodic table का 1 टू 200 क्वेश्चन तक जब आप पहुंचोगे तो आपको periodic table के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, जो कि आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राइट, सेकेंडली मैं बात करूंगी यहाँ पे कि ये एक क्लास से periodic table खत्म भी नहीं होगा। वन शॉट मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि हम आज सारे टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं। बट द पॉइंट इज, क्या एक वीडियो से सब कुछ हो जाएगा? नहीं, थ्योरी इंपॉर्टेंट होती है। हालांकि आज मैं आपको थ्योरी करा रही हूँ लेकिन बहुत डिटेल में नहीं है ना। तो हमारे इसके अलावा, यानी कि इस सेशन के अलावा मैं आपकी दो क्लासेस और भी लेके आऊंगी जो बड़े वीडियोस होंगे, यानी कि एक में मैं आपको और 200 क्वेश्चंस कराऊंगी और एक होगी ट्रेंड्स की क्लास। अच्छा, आपके पास कितने क्वेश्चन है फिर इस टॉपिक के? तो मैं आपको बता देती हूँ, मेरे पास इस टॉपिक के साढ़े चार सौ क्वेश्चंस हैं जो पिछले कुछ एग्जाम्स में पूछे गए हैं। 450 क्वेश्चंस हैं, साढ़े चार सौ क्वेश्चन सिर्फ periodic table के हैं। तो यहां से मुझे पहले आज मैं 200 क्वेश्चन करा रही हूँ, नेक्स्ट में आपको मैं 250 क्वेश्चंस के आसपास और भी कराऊंगी। और तीसरी चीज, इसमें एक टॉपिक होता है जिसको हम बोलते हैं trends of periodic table. Trends मतलब लेफ्ट जा रहे हैं, राइट जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, वर्टिकल जा रहे हैं, ये सारी चीजों के ऊपर कि इलेक्ट्रॉन्स के बेसिस पे आपके एटम्स या एलिमेंट्स कैसे बिहेव करते हैं, वो चीज भी यहाँ पे आपको मैं समझाने वाली हूँ। तो ओवरऑल बड़े वीडियोस जो आने वाले periodic table के वो दो और आएंगे, लेकिन हाँ छोटे वीडियोस भाई हमें नहीं आती थ्योरी, हमने तो periodic table कभी पढ़ा ही नहीं, हम तो बिगिनर हैं, पहली बार जो है ना मैं railway का एग्जाम देने लग रहा हूँ या लग रही हूँ, तो मैं कैसे पढ़ूंगी, मुझे तो आती नहीं ना periodic table. तो उसके लिए मेरे अगले हफ्ते आपके शॉर्ट वीडियोस आएंगे। शॉर्ट वीडियोस में क्या होगा, हम हर एक टॉपिक पे टारगेट करेंगे। जैसे मैं सिर्फ आपको डॉबरनियर समझाऊंगी या सिर्फ न्यूलैंड समझाऊंगी, या फिर हम सिर्फ मेंडलीफ की periodic table की बात करेंगे, या हम सिर्फ हेनरी मोजले की periodic table की बात करेंगे। तो चार छोटे छोटे वीडियोस जो है वो भी आपके आने वाले हैं। और यहाँ पे मेरे साथ अभी आप, अ, थ्योरी कर रहे हो लेकिन सिर्फ पॉइंटर्स देख रहे हो, डिटेल नहीं कर रहे हो। यहाँ पे मैं डिटेल्स कराऊंगी जो कि नेक्स्ट वीक आएगी आपकी। और ये जो वीडियोस आएंगे वो फ्राइडे, सैटरडे, संडे, अच्छा वेडनेसडे, फिर मुझे थर्सडे से शुरू करना होगा, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, चार दिन आपके ये चार वीडियोस आएँगे, डॉबरनियर, न्यूलैंड्स, थर्ड मेंडलीफ और चौथा हेनरी मोजले। तो जब आपको ये कवर हो जाएगा फिर मैं आपको ट्रेंड्स भी कराऊँगी, ठीक है। सारे एग्जाम्स में आता है ये क्वेश्चन, ALP, technician, आरपीएफ, आरपीएफ की एग्जाम डेट किसी की भी नहीं है, टेक्नी अच्छा एग्जाम की डेट अभी आपकी किसी की भी नहीं है, ना ALP की है, ना technician की है, ना आरपीएफ की है। तीन वैकेंसी जो अभी आ चुकी हैं वैकेंसी के नंबर के साथ, इन तीनों की कोई एग्जाम डेट अभी नहीं है। जो भी आपके एग्जाम होने वाले हैं वो जुलाई के बाद होंगे, जुलाई अगस्त से शुरू होंगे, तो जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर इसके आसपास आपके एग्जाम होने वाले हैं। अब जो आरपीएफ का नोटिस आया है वो ठीक है, अब जो आपका आरपीएफ का नोटिस आया है वो ठीक है, इसका मतलब है 4660 वैकेंसी ही है आपके पास। तो आपके पास railway के तीन एग्जाम हैं, अब आप जिसमें एलिजिबल हो उसकी तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अगर आरपीएफ की तैयारी करनी है आ, तो आप जीके आ जाइए, पूरा जीके है। और अगर आप मतलब science इन अ वे आपको करनी ही पड़ेगी ALP के लिए पूरी और आरपीएफ के लिए भी पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। चलिए शुरू करें। science की टॉपिक वाइज सेशंस चलने लग रहे हैं आपके, जो मंडे टू फ्राइडे चलेंगे और वो होते हैं आपके शाम को आठ बजे, मतलब टाइम यही रहता है, लेकिन मंडे टू फ्राइडे जो है वो हम क्या करते हैं science के टॉपिक वाइज। तो मैंने पिछले पूरे हफ्ते branches, plant tissues, cell, animal tissues करा दिया है। अब इस हफ्ते से जो है वो ह्यूमन फिजियोलॉजी शुरू होगी, यानी कि मंडे को नया सेशन शुरू होगा जो कि डाइजेस्टिव सिस्टम और ग्लैंड्स का होगा। So let's start with this today's concept. अच्छा, अगर आपको याद रखना है कि भाई मुझे थ्योरी पढ़नी है, मुझे क्वेश्चंस करने ही नहीं है क्योंकि मैंने आज तक कभी थ्योरी पढ़ा ही नहीं है, तो मुझे थ्योरी पढ़नी है, मुझे क्वेश्चंस पहले नहीं करने हैं। उसके लिए आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का एक फाउंडेशन बैच चल रहा है मेरा science का, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें मैं आपको क्वेश्चंस के ई पीडीएफ दे दूँगी, ई बुक्स दे दूँगी पीडीएफ के फॉर्मेट में, साथ में न्यूमेरिकल्स और सारी चीजें आपको क्वेश्चन के फॉर्म में मिल जाएँगी। इसके लिए आपको class24 एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी और चीजें वहाँ से जानी पड़ेंगी। देखिए periodic table क्या होता है, आवर्त सारिणी है ना। periodic table क्या है, आवर्त सारिणी। periodic table में हमने क्या किया है कि जो एलिमेंट्स हैं उनकी पीरियोडिसिटी के हिसाब से, उनके इलेक्ट्रॉन के नंबर के हिसाब से, उनके एटॉमिक नंबर के हिसाब से हमने उसको इस तरीके से अरेंज कर दिया है। ये है periodic table जो आपको यहाँ पे अभी नजर आ रही है, ठीक है। इस periodic table के अंदर एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर के हिसाब से चीजें फिल की गई हैं। जैसे हमने हाइड्रोजन से शुरू किया है और इसको पढ़ने का तरीका ऐसे नहीं होता, इसको हम ऐसे पढ़ते हैं, यानी कि ये जो पीरियड है ना, इनको आप पढ़ोगे, हाइड्रोजन के बाद हीलियम, हीलियम के बाद lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, ठीक है, sodium, magnesium, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, iron, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc. ये जो है ना periodic table जो आपको अभी नजर आ रही है, ये कोई एक दिन की मेहनत की नहीं है। 1808 में पहली बार जब डाल्टन जी के द्वारा बोला गया कि जो एलिमेंट्स होते हैं उनको आप अरेंज कर सकते हो या उनके सिंबल दे सकते हो, राइट, एलिमेंट्स को आप अरेंज कर सकते हो। 1808 जो है उसमें उन्होंने थ्योरी दिया, जिसके बाद अलग-अलग साइंटिस्ट आए, जैसे कि न्यूलैंड्स आए, डॉबरनियर आए, उन्होंने अपने हिसाब से एलिमेंट्स को अरेंज करना स्टार्ट किया, ठीक है। 1808 में डाल्टन की थ्योरी आई, उसके बाद जो सेकंड थ्योरी आपकी आने लगी, अब इसमें, अ, क्लियर हो गया था कि जो इस तरीके से जो चीजें आपको लाइनें जो नजर आ रही हैं इनको हम पीरियड कहते हैं, आवर्त कहते हैं, और जो इस तरीके की लाइनें हैं उनको हम ग्रुप्स कहते हैं। मैं बेसिक चीजें समझा रही हूँ, डिटेल जो है ना वो आपकी मैं अलग से समझाऊँगी आपको, ठीक है। पहला जो ग्रुप है उसमें सारे एल्कली मेटल है, एल्कली अर्थ मेटल जिसे कहते हैं, एल्कली मेटल जिसे कहते हैं। दूसरे में एल्कली अर्थ मेटल है जो पृथ्वी से निकाले जाते हैं, पृथ्वी की भूपर्पटी से। 3 से लेके 12 तक मेरे पास यहाँ पे ट्रांजिशन एलिमेंट है। ट्रांजिशन एलिमेंट यानी कि संक्रमण, संक्रमण यानी कि जो अपने इलेक्ट्रॉन्स को इजीली बाहर निकाल देते हैं और इलेक्ट्रॉन्स को ले भी लेते हैं, है ना। यहाँ पे नॉन मेटल्स हैं, बोरॉन से लेके यहाँ पे बोरॉन आएगा, और इस पूरे चार, अ, जो, अ, ग्रुप्स हैं इसमें आपके नॉन मेटल्स रखे हुए हैं। ये जो है ये नोबल गैस कही जाती है, यानी कि एटीन्थ ग्रुप इसे हम कहते हैं। अगर आप नंबर से पढ़ोगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, अठारवा जो ग्रुप है उसको नोबल गैसेस या इनर्ट गैसेस के नाम से कहा जाता है। और यहाँ पे जो है उनको हम क्या बोलते हैं, रेयर अर्थ मेटल, जो बहुत ही कम मात्रा में मौजूद होते हैं। तो ये एल्कली, ये एल्कली अर्थ मेटल, ये ट्रांजिशन मेटल, ये यहाँ पे आपके नॉन मेटल्स हो गए, लास्ट वाला इनर्ट हो गया और ये हो गया रेयर। यहीं पे हमने इसको नाम भी दे दिया है कि ये एस है, एस ब्लॉक है, ये पी ब्लॉक है, ये आपका यहाँ पे डी ब्लॉक है और ये है आपका एफ ब्लॉक। ये कैसे दिया हमने एस पी डी एफ, कितने इलेक्ट्रॉन्स इनके आउटर मोस्ट शेल में भरे जा सकते हैं उसके हिसाब से हमने इनको एस पी डी एफ का नाम यहाँ पे दे दिया, ठीक है। अब ये पूरी सीक्वेंस में याद रखिए कि आज हमारे पास जो टोटल एलिमेंट्स हमको पता है वो है 118। टोटल मिला के आज मेरे पास जो एलिमेंट्स हैं वो 118 हैं। डॉबरनियर ट्रायड, सबसे पहले बात करते हैं इस साइंटिस्ट की जिनका नाम है जॉन वॉल्फगैंग डॉबरनियर। तो पहली जो बेसिक अरेंजमेंट की गई थी वो 1829, फिर से मैं बता रही हूँ ईयर्स आपको इस चैप्टर के याद रखने पड़ेंगे।
आपसे पूछा जाता है कि डाल्टन की थ्योरी कौन से साल में दी गई थी, तो 1808। 1808 में जब पहली बार डाल्टन ने बोला कि एलिमेंट्स होते हैं, उनके सिंबल बनाओ आप, तभी तो आप पहचानोगे इनको। उसके बाद बहुत सारे साइंटिस्ट आए जिन्होंने इन एलिमेंट्स को अपने हिसाब से अरेंज यानी कि रखने की कोशिश की, उनके वेट के हिसाब से, एटॉमिक नंबर के हिसाब से। ये कुछ उस तरीके से है जैसे आपके पास एक से सौ अल्फाबेट के डब्बे हों, है ना। आपको पता है कि वन के बाद टू आता है तो आप टू वाला अल्फाबेट वन के बाद लगाओगे, फिर थ्री आता है। तो इस तरीके से हमने एलिमेंट्स को जाना पहचाना। जॉन वॉल्फगैंग डॉबरनियर के द्वारा ट्रायड्स बनाए गए, उन्होंने त्रिक बनाए, उन्होंने lithium, sodium, potassium, calcium, strontium, barium, chlorine, bromine, iodine का ट्रिक बनाया कि जो ए होता है वो सी के साथ अगर हम जमा कर दें और दो से डिवाइड कर दें तो मेरे पास तीसरा जो एलिमेंट होगा उसका ट्रायड का रिजल्ट आ जाएगा। Lithium, sodium, potassium, calcium, strontium, barium, chlorine, bromine, iodine, ये बना दिया। फिर बाद में उन्होंने जो बनाए चौथे पांचवे वो फेल हो गए। लिमिटेशन का मतलब होता है फेलियर। भाई फेलियर कहाँ पे आई? तो डॉबरनियर की थ्योरी पढ़ी जाती है, ट्रायड पढ़े जाते हैं, पर वो कोई सक्सेसफुल चीज नहीं थी, वो बहुत अच्छे से आगे चीजों को लेके नहीं गए। फिर उसके बाद आया न्यूलैंड्स ऑक्टेव सीरीज, न्यूलैंड का अष्टक नियम। न्यूलैंड्स की प्रॉब्लम ये थी कि इनको लगता था कि जो इनके पास चीजें आज अवेलेबल हैं हमेशा वही अवेलेबल रहेंगी, यानी कि इनके पास थे टोटल मिला के 56 एलिमेंट। 1808 में डाल्टन के पास तकरीबन 16 एलिमेंट्स थे, लेकिन जब इन्होंने 1866 के अंदर, ठीक है, 1866 के अंदर, 1866 के अंदर 56 एलिमेंट्स उन्होंने बोला कि इतने एलिमेंट्स। और ये भाई ये अगले की प्रॉब्लम ये थी कि ये बंदा ये मानने को तैयार नहीं था कि आगे भी एलिमेंट्स आ सकते हैं। भाई तुम खुद सोचो, जब 1808 से लेके 1866 तक 16 से 56 एलिमेंट्स हो गए, तो 1866 से 1966 या 2066 तक क्या एलिमेंट्स की संख्या नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी। न्यूलैंड्स का सबसे बड़ा ड्रॉबैक था, उन्हें लगा कि ये लिमिटेड एलिमेंट्स हैं और उन्होंने उसी चीज को ध्यान में रखते हुए अपने अष्टक नियम दे दिया जो उन्होंने म्यूजिकल सीरीज पे दिया, सारे गामा पाधा नीसा पे। उन्होंने कहा कि हर पहला एलिमेंट आठवें एलिमेंट के बराबर होता है, तो मेरा पहला एलिमेंट अगर हाइड्रोजन है और लास्ट जो मुझे पता है वो थोरियम है, तो मैं इस तरीके से एक, अ, periodic table बना सकता हूं। लेकिन ये तो गड़बड़ हो गया, ये कहाँ मैच कर रहा है। अब इसमें क्या हुआ कि खाली चीजें कैल्शियम तक तो ठीक बैठी, हर एक, अ, एक जो एलिमेंट, एक जो एलिमेंट था उसके आठवें के साथ मैच कर रहा था, लेकिन कैल्शियम के चीजें आगे जाते ही चीजें तहस नहस हो गई क्योंकि मास नंबर बढ़ गया। जब भी द्रव्यमान बढ़ा तो चीजें सब खराब हो गई, तो न्यूलैंड्स का जो अष्टक नियम है वो भी खराब हो गया।
ये ncert के टेबल्स हैं। अच्छा, जो भी मैं करा रही हूँ वो ncert बेस्ड है, क्योंकि ncert से ही रेफरेंस आपका लिया जाता है। जितने भी क्वेश्चन आपके periodic table में आज तक के डेट में पूछे गए हैं वो सब ncert के रेफरेंस में, आपको ncert से बाहर नहीं जाना है, ठीक है, याद रखिएगा। ये ncert में लिखा हुआ है, ये टेबल ncert का है, ठीक है। उसके बाद आते हैं मेंडलीव, ठीक है। तीन साल बाद 1866 में न्यूलैंड्स की ऑक्टेव सीरीज आई, 1869 में मात्र तीन साल के बाद मेंडलीव periodic table आती है। और वो एकदम एकदम ओपन माइंड के साथ ना, कहते हैं ना जब आप खुले दिमाग से चीजें करते हो, रिस्ट्रिक्टेड नहीं होते हो, आप खुल के पढ़ते हो, खुल के जीते हो और खुल के कोई काम करते हो ना, तो वो चीज का सक्सेसफुल रेट या सक्सेस बहुत हाई होती है। न्यूलैंड्स की जो सबसे बड़ी, अ, प्रॉब्लम थी वो ये थी, उन्होंने लिमिटेड सोचा कि इतने ही एलिमेंट्स हो सकते हैं। मेंडलीव की periodic table के अंदर उन्होंने बहुत सारे गैप्स रखे, पॉसिबिलिटी रखी कि आगे के, अ, टाइम पे और एलिमेंट्स आ सकते हैं, तो उन्होंने जगह खाली छोड़ी कई एलिमेंट्स के लिए जिनका उन्हें लगा कि वेट इतना हो सकता है। न्यूलैंड की ऑक्टेव सीरीज की वज-, अ, वजह से ये डिस्कवर तो हुआ, लेकिन आप याद रखिए मेंडलीव जो यहाँ पे दिख रहे हैं ये फादर ऑफ periodic table कहे जाते हैं। फादर, इनकी जो periodic table है उसी के ही आधार पे आज ये पूरा आप पढ़ने लग रहे हो, राइट। ये periodic table थी जो आज भी पब्लिकेशंस में या कई किताबों में छपती है, और ये वही बिल्कुल ओरिजिनल वही स्क्रिप्ट है आपके सामने जो न्यूलैंड, अ, जो, अ, मेंडलीव की थी। मेंडलीव ने भी पहला, पहला एलिमेंट हाइड्रोजन ही रखा था और उनका जो आखिरी एलिमेंट था वो यूरेनियम उन्होंने रखा था 240 के साथ। लेकिन आप देखो कहीं कहीं पे जगह है, यहाँ पे जगह है, उसके बाद यहाँ पे आपको देखो गैप्स नजर आ रहे हैं, कई जगह पे उन्होंने गैप्स छोड़े ये बोल के कि यहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट्स भरे जा सकते हैं। अब इसको ध्यान से देखना, आयरन, कोबाल्ट, निकेल और कॉपर, आयरन, कोबाल्ट, निकेल और कॉपर, आज भी इसको आप ऐसे ही पढ़ते हो, आयरन, कोबाल्ट, निकेल, कॉपर हमेशा ऐसे ही पढ़ा जाता है। ये मेंडलीव की periodic table से लिया हुआ है, इसीलिए हम मेंडलीव को फादर ऑफ periodic table के नाम से जानते हैं। ये पूरी periodic table उन्होंने बनाई थी, ये भी ओरिजिनल उनकी किताब की ही पेज है। उसके बाद आता है एक वैज्ञानिक जिसने एटम का और जिसने periodic table का फिलिंग करने का तरीका पूरी तरीके से बदल दिया। अगर इस पूरी periodic table, जो नई periodic table है ना, उसका किसी को श्रेय दिया जाता है, या आज अगर आप ये जानते हो कि इलेक्ट्रॉन्स ऑर्बिट्स में कैसे फ्लो करते हैं, वो साइंटिस्ट को क्रेडिट दिया जाएगा नील बोर को। 1911 में जब एटम के बारे में डिस्कवरी हो रही थी तो नील बोर वो साइंटिस्ट हैं जो कहते हैं कि एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं वो ऑर्बिट्स में घूम रहे हैं, यानी कि के एल एम एन शेल में घूम रहे हैं। तो जब आप ये पढ़ते हो ना के एल एम एन शेल की थ्योरी, तो याद रखिए वो नील बोर की थ्योरी है। और नील बोर का ही पूरा का पूरा काम एज इट इज थोड़ा सा दिमाग लगा के किसने तैयार कर लिया, सर मोजले ने। मोजले ने बोला, मोजले देखो मोजले था बहुत ही, मोजले थे बहुत ही चालाक आदमी। कहते हैं ना मौके पे चौका जो आदमी मारता है उसकी किस्मत पलट ही जाती है। एग्जैक्ट सही टाइम पे अगर कोई सही काम करता है ना तो उसका काम दिखता है। अब हेनरी मोजले आए, उन्होंने नील बोर की पूरी थ्योरी को पढ़ा। नील बोर की ये periodic table है जो आपको नीचे नजर आ रही है, ये नील बोर ने बनाई। उन्होंने क्या किया, नील बोर की पूरी थ्योरी ली। 1913 में उन्होंने नील बोर और मेंडलीव की जो periodic table थी उसको कंबाइन कर दिया। कंबाइन करने के बाद उन्होंने, और देखो जब मेंडलीव की periodic table दी गई थी, मतलब जो हेनरी मोजले है उन्होंने जब ये periodic table दी थी तो वो सिर्फ 26 साल के थे, मात्र 26 इयर्स के, राइट। और उन्होंने क्योंकि चीजों को समझा जाना, इसीलिए बोलता है यहाँ पे, तो याद रखिए कि हेनरी मोजले, हेनरी मोजले ने मॉडर्न periodic table दी जिसके बारे में आज सब कुछ पढ़ते हो। तो जो आपके क्वेश्चंस हैं, जो चीजें आपसे पूछी जाती हैं, वो इस पूरे देख के चीजों को हम इलेक्ट्रॉन्स के बारे में आइडेंटिफाई करते हैं, हम एलिमेंट्स के बारे में आइडेंटिफाई करते हैं इस periodic table को देखने में। इस periodic table को यहां तक पहुंचने में 1808 से लेके 1913 तक का सफर यहाँ पे आपका चला, जिसमें पहले साइंटिस्ट जिन्होंने एलिमेंट्स की बात की वो थे डाल्टन, जिन्होंने अरेंज करा, वरना एलिमेंट्स की बात सबसे पहले लवॉइजियर के द्वारा की गई थी, राइट, लेकिन अरेंजमेंट सबसे पहले डाल्टन ने किया और 1913 में मोजले की इस periodic table के बाद चीजें सारी सॉर्ट आउट हो गई। तो अब यहां से आपका पढ़ना पड़ता है। चले अब समझ करें, ये बहुत ही छोटी सी थ्योरी थी जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, लेकिन इसी थ्योरी को पार्ट्स में मैं डिटेल में लेके आऊंगी, जहां पे डॉबरनियर, न्यूलैंड्स, मेंडलीफ और मोजले के चार अलग अलग टॉपिक्स और चार अलग अलग सेशंस होने वाले हैं। आज पहला सेट ऑफ periodic table आपको करना है और याद रख लीजिए, अगर आप railway का एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं, कुछ टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ के जाने पड़ेंगे, खाली रटने से नहीं होगा। ये टॉपिक समझना पड़ेगा, सिर्फ रटने से नहीं होगा। और ये ऐसा टॉपिक है जहां पे अभी आप नीचे की तरफ देखोगे कि कौन से एग्जाम में वो क्वेश्चन पूछा है, तो ALP हो, जेई हो, technician हो, एनटीपीसी हो, आरपीएफ है, गुड ग्रुप डी है, कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जहां पे या ऐसी कोई भी एग्जाम नहीं है जहां से इससे टॉपिक ना आया हो। सो काइंडली जितने भी सेशंस हो उनको ध्यान से देखिएगा, पूरा पीडीएफ जो दिया जाएगा उसको ध्यान से पढ़िएगा और उसके बाद अगर कोई डाउट आते हैं तो क्लास में पूछेगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, let's start with the question number one. चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, Newland relation is called, Newland संबंध को किस नाम से जाना जाता है? पहला क्वेश्चन, 200 क्वेश्चन पढ़ने हैं तो मैं समझती हूँ कि आप मेरे साथ बने रहेंगे लास्ट तक। क्लास जो है वो ढाई से तीन घंटे की जा सकती है, ये मैं पहले ही बता रही हूँ। 200 क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन भी करनी है, कुछ क्वेश्चन आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा आंसर देने के लिए। तो class will go around two and half और थ्री आवर्स की।
आप क्वेश्चंस के आंसर जो है वो देना शुरू करिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कोई बफरिंग नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, नेट बिल्कुल चकाचक चल रहा है। आज दिल्ली में एकदम सर्द बढ़िया हवाएं चल रही है, ये सारी हवाएं कश्मीर से यहाँ आ रही है। और दिल्ली का जो I Q A Q I है, एयर प्योरीफाई जो इंडेक्स है, एयर क्वालिटी इंडेक्स जो बोला जाता है, वो एकदम साफ है। आज ऐसा लग रहा है यहाँ सांस आ रही है, चीजें क्लियर नजर आ रही हैं। तो बहुत ज्यादा हवाओं के बाद भी मेरे इंटरनेट पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप अपना इंटरनेट चेक करिए, आवाज पूरी बढ़ा लीजिए आपकी तरफ से। क्वेश्चन आप पूरे वन से लेके टू हंड्रेड तक ध्यान से पढ़िए, समझिए, जानिए, और जो डाउट हो वो लास्ट में पूछ लीजिए, ठीक है। न्यूलैंड संबंध जो है वो क्या कहलाता है? न्यूलैंड्स का जो रिलेशन है वो लॉ ऑफ ऑक्टेव यानी कि अष्टक के नियम के नाम से जाना जाता है। Law of octave was proposed by RRB NTPC आठ, यहाँ पे नीचे देखते जाइएगा किस एग्जाम में पूछा है, दो हज़ार इक्कीस आरआरबी एनटीपीसी में अप्रैल में जो हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। ऑक्टेव का नियम किसके द्वारा दिया गया था? तो अलेक्जेंडर न्यूलैंड्स करके याद रखिए, इनका पूरा नाम न्यूलैंड्स ही है, ठीक है। ईयर क्या बताया? अठारह सौ छियासठ। Which of the following resembles the tenth element in the Newlands periodic table classification? निम्नलिखित में से कौन न्यूलैंड के आवधिक वर्गीकरण में दसवें तत्व से मेल, मेल जोल खाता था? मतलब टेंथ की बात हो रही है, बताओ टेंथ से कौन सा एलिमेंट मेल खाएगा? हर एक एलिमेंट, हर पहला एलिमेंट आठवें एलिमेंट के जैसा होगा, ठीक है। तो टेंथ से कौन मेल खाएगा? जीरो से कौन सा खाएगा? नाइन्थ, ठीक है। तीसरे से कौन सा खाएगा? टेंथ, है ना। अगर पहला एट्थ के जैसा है, सेकंड जो है वो नाइन्थ के जैसा होगा और थर्ड जो है वो टेंथ के जैसा होगा। क्या बात है, थर्ड यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है, थर्ड। तो हर टेंथ से कौन सा एलिमेंट रिप्रेजेंट कर रहा होगा, आप थर्ड करके याद रखिए, थर्ड। श्रृंखला में उत्कृष्ट गैसों गैसों को शामिल क्यों नहीं किया गया? Why the noble gases were not included in Newlands octave series? जब न्यूलैंड का ऑक्टेव सीरीज हुआ था दो हज़ार बाईस में ग्रुप डी का जो पेपर हुआ था उसमें तेईस सितंबर को ये क्वेश्चन पूछा गया था। बताइए, जब हमने न्यूलैंड की ऑक्टेव सीरीज की बात की, न्यूलैंड के जो श्रृंखला थी उसमें उत्कृष्ट यानी कि नोबल गैसेस को शामिल क्यों नहीं किया गया? जो नोबल गैसेस होती हैं वो आपके कौन से पीरियड में आती हैं, वो आपकी कौन से ग्रुप में आती हैं? अठारहवें ग्रुप में आती हैं। पीरियड सारे हैं, हीलियम से शुरू हो जाइए, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये एलिमेंट्स है आपके टोटल मिला के। इनको क्यों नहीं इंक्लूड किया गया था? एलिमेंट्स ऑक्टेट पूरी नहीं करते हैं क्या? These element do not follow the role of octave series, यानी कि एक आठ दो नौ तीन दस ऐसे करके। These element do not react, react नहीं करते हैं, इसलिए रखने की जरूरत ही नहीं थी। भाई आंसर है A. These elements were not known at that time. अठारह सौ छियासठ की बात कर लीजिए आप, मेंडलीव के periodic table की बात करिए, आप न्यूलैंड्स की periodic table की बात करिए, ये एलिमेंट्स खोजे ही नहीं गए थे। ये सारे एलिमेंट्स नाइनटीन हंड्रेड में।
रैमसे नाम के वैज्ञानिक के द्वारा खोजे गए थे 1900 के अंदर। देखिए कहते हैं ना किस्मत जब किसी का साथ देती है तो बहुत बढ़िया से देती है। हेनरी मोजले के टाइम पे ही वॉज हैविंग एवरीथिंग, उसके पास मेंडलीफ की रिकॉग्नाइज्ड जो थी, वो पीडीएफ है ना, हमारी तरफ पीडीएफ रिकॉग्नाइज्ड जो है उनके पास periodic table थी। उसके अलावा उन्हें पता था नील बोर ने जो दिया है वो ऑलरेडी अरेंज करके दिया है। उसके बाद रैमसे के जो 1900 में जो नोबल एलिमेंट्स हैं उनको भी डिस्कवर कर लिया गया था। तो ही वॉज हैविंग एवरीथिंग, सब कुछ था उसके पास, उसको बस अरेंज करना था। दिमाग चला लिया, इंटेलिजेंट आदमी होंगे, 26 साल में अपना नाम कर गए कि जब तक केमिस्ट्री सरवाइव करेगी मोजले का नाम तो आएगा ही आएगा, है ना। तो याद रखिए कि जो एलिमेंट्स थे वो खोजे ही नहीं गए थे, नहीं तो रख देते, क्या प्रॉब्लम थी। अब न्यूलैंड्स की प्रॉब्लम ये थी कि उन्होंने चीजों को रिस्ट्रिक्ट करा हुआ था, उन्होंने बोला इससे ज्यादा एलिमेंट ही नहीं है, 56 से ज्यादा एलिमेंट ना है ना कभी आगे आएँगे। लेकिन मेंडलीव की इसमें इंटेलिजेंस ये थी कि मेंडलीव ने बोला देखो इनके अलावा जो मैं भर रहा हूं 17 तक, 18वां ग्रुप उन्होंने खाली छोड़ा जिसको उन्होंने जीरो नाम दिया, वो उन्होंने सबसे आगे लगाया। उन्होंने कहा देखो जो मैंने पूरा जीरो ग्रुप खाली छोड़ा है ना, यहाँ पे आगे एलिमेंट्स आएँगे, वही एलिमेंट्स जो है वो यहाँ पे भरे गए। तो ए करके याद रखिए, पता ही नहीं था। न्यूलैंड्स की सप्तक श्रृंखला, ठीक है, ऑक्टेव सीरीज है तो अष्टक आएगा, अष्टक। न्यूलैंड की अष्टक श्रृंखला किस तत्व तक लागू थी? ये भी दोनों ग्रुप डी के क्वेश्चन है। अच्छा मैं बार बार वहां पे नहीं दिखाऊंगी, आप देख लीजिएगा कि कौन से एग्जाम का क्वेश्चन ये है, ठीक है। न्यूलैंड की अष्टक श्रृंखला कहाँ तक जाती है, यहाँ पे कहाँ तक लागू होती है? तो न्यूलैंड की ऑक्टेव सीरीज कहाँ तक लागू हो रही थी? मात्र कैल्शियम तक, ठीक है। कैल्शियम के आगे सब कुछ बिगड़ गया। उसका रीजन आपसे पूछा जाए तो याद रखिए रीजन था कि increasing mass number, increasing mass number, द्रव्यमान इतना तेजी से बढ़ रहा था एलिमेंट्स का कि आप उसको द्रव्यमान को कैसे लेके जाओगे, कहाँ लेके जाओगे, क्योंकि न्यूलैंड की ऑक्टेव सीरीज किस बेसिस पे थी? मास नंबर पे थी। एटम का जो द्रव्यमान होता है, एटॉमिक मास जो होता है, उसके बेसिस पे उन्होंने अरेंज किया था परमाणु द्रव्यमान। तो कैल्शियम के आगे जैसे ही मास नंबर बढ़ा चीजें गड़बड़ हो गई। कैल्शियम याद रखिए। अष्टक का नियम किस तत्व तक लागू पाया गया? फिर से क्वेश्चन वही है, ऑप्शन चेंज है, अलग तरीके से है। कैल्शियम करके याद रखिए। आज कैल्शियम का जो एटॉमिक नंबर है वो 20 है और इसका जो द्रव्यमान कहा जाता है वो 40 कहा जाता है। Elements dash were placed in the periodic table of Newlands with halogen. तो कहीं कहीं पे फेलियर था भाई, ये फेलियर है कि आपने क्या कर दिया, आपने periodic table जो न्यूलैंड की थी, हेलोजन कहाँ किसको कहा जाता है, जो आज आपका ग्रुप नंबर 17 है जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन ये एलिमेंट्स आते हैं। आपने क्या किया कि इन एलिमेंट्स को हेलोजन के साथ रख दिया।
जो कि यहाँ पे नहीं हो रहा है। इन एलिमेंट्स को आपने हेलोजन के साथ रख दिया जो नहीं रखने थे। हेलोजन में चार एलिमेंट्स आते हैं, आप इन एलिमेंट्स के अलावा किसी और को यहाँ पे रख ही नहीं कर सकते, फिट ही नहीं कर सकते। तो यहाँ पे क्या किया बताओ, निम्नलिखित में से कौन से दो एलिमेंट्स को न्यूलैंड्स ने हेलोजन के साथ रख दिया जिसकी वजह से पूरी periodic table खराब हो गई? कोबाल्ट और निकिल। क्या याद रखना है? कोबाल्ट और निकिल, ठीक है, कोबाल्ट और निकिल। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व न्यूलैंड के अष्टक नियम का अंतिम तत्व था, ये बता दीजिए। न्यूलैंड ने टोटल कितने एलिमेंट्स को काउंटर किया? 56। अब इस 56 में पहला जो था वो हाइड्रोजन था और आखिरी कौन सा था? थोरियम, ठीक है, पहला हाइड्रोजन, आखिरा आखिरी थोरियम। न्यूलैंड के अष्टक नियम के अनुसार प्रकृति में कितने तत्व हैं, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन ये नहीं कह रहा है कि न्यूलैंड के पास कितने तत्व हैं, वो अलग चीज होती, लेकिन यहाँ तो न्यूलैंड ये कह रहे हैं कि भाई देखो नेचर में ही आपके पास 56 एलिमेंट है, प्रकृति में कितने एलिमेंट्स हैं? 56, छप्पन करके याद रखिए। न्यूलैंड्स ये मानता था कि प्रकृति में केवल इतने ही तत्व मौजूद हैं और यही कहते हैं कि this was the biggest failure of Newland. अगर न्यूलैंड ने ये एक्सेप्ट किया होता ना कि भाई एलिमेंट्स की संख्या और भी हो सकती है, तो शायद मेंडलीफ की periodic table की जरूरत ही नहीं पड़ती। 56 एलिमेंट याद रखिए। किसने खोजा कि प्रत्येक आठवें तत्व के गुण हमेशा पहले तत्व के बराबर होते हैं? न्यूलैंड्स। क्वेश्चन पूछने का बस तरीका देखिए, न्यूलैंड्स, मेंडलीफ और मेयर। मेयर यहाँ पे लोथर मेयर करके याद रखिएगा। लोथर मेयर एक और वैज्ञानिक थे जिन्होंने इसी के समकालीन, इन सबके समकालीन periodic table दिया। उन्होंने, वैज्ञानिकों ने क्या विकसित किया, क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं तो आप याद रखिए कि इन्होंने मेटलर्जी की बात नहीं की, एटम स्ट्रक्चर की बात नहीं की, डिस्कवरी की तो बात ही नहीं कर रहे हैं। ये लोग क्या कर रहे हैं, जो periodic table है उसकी संरचना कर रहे हैं। न्यूलैंड के अष्टक नियम के अनुसार जो गुणों में कोबाल्ट और निकल से मिलता जुलता है कौन सा है बताइए? Is kept far away from these elements. मतलब एक ऐसा एलिमेंट है एक्स, ठीक है, वो कोबाल्ट और निकल के जैसे ग्रुप को रखता है, मतलब प्रॉपर्टीज को रखता है, लेकिन फिर एक फेलियर कि जो एलिमेंट इन दोनों की तरह प्रॉपर्टी रखता है उसको इसके साथ नहीं रख के कहीं दूर ले जाके रख दिया। कौन सा ऐसा एलिमेंट था जिसकी प्रॉपर्टी तो कोबाल्ट और निकल के जैसी थी, लेकिन न्यूलैंड ने उसको उठा के कहीं और रख दिया? ये भी वन ऑफ द फेलियर। ये जब हम डिटेल में एग्जैक्टली आयरन करके याद रखें, बहुत ही बढ़िया। Iron cobalt nickel copper zinc, iron cobalt nickel copper zinc. तो मॉडर्न periodic table कुछ इस तरीके से पढ़ी जाती है। 26 ये हो गया, 30 जो है वो जिंक हो गया यहाँ पे, है ना। तो आयरन को कोबाल्ट और निकल के साथ रखना था, पर भाई साहब ने बहुत दूर रख दिया, जिसकी वजह से गड़बड़ हो गई। न्यूलैंड के अष्टक नियम के अनुसार लोहा जो गुणों में डैश और डैश के समान है, इन तत्वों को बहुत दूर रखा जाना चाहिए। अब यही क्वेश्चन घुमा के पूछा है, लेकिन railway का अच्छा क्वेश्चन है ये।
फिर से यहाँ पे कोबाल्ट और निकल कर दीजिए। क्वेश्चन एक दूसरे से बिल्कुल उल्टा कर दिया। तो कई बार आप लोगों को ये जो आपकी आदत है ना, क्वेश्चन को पढ़ते ही नहीं है, फटाफट पढ़ा और आगे बढ़ गए। यहाँ पे याद रखिए, जब आप क्वेश्चन को भी पढ़ेंगे ना तो आप लोगों के लिए चीजें सिंप्लीफाई होंगी, ठीक है। ये याद रखिए, कोबाल्ट और निकिल। ये बताइए, डैश में न्यूलैंड्स ने ज्ञात तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम के अनुसार व्यवस्थित किया और पाया कि प्रत्येक आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के गुणों के समान होते हैं। तो ये थ्योरी क्या है? थ्योरी तो भाई ये न्यूलैंड्स की है। किसकी है? न्यूलैंड्स की। अब इसको कौन से साल में दिया गया था ये आप बताइए, कौन से साल में इसको अरेंज कर दिया गया था? वैसे ये पब्लिश हुई थी 1866 में, ठीक है। पब्लिकेशन ईयर जो है वो 1866 है, लेकिन जो इस थ्योरी को दिया गया था वो थ्योरी दी गई थी सॉरी 1864। अच्छा देखो, ऐसी गलती है ना किसी से भी हो सकती है, तो एग्जाम में जब आप क्वेश्चंस दें कृपया करके ध्यान करके आंसर ना ध्यान से दीजिएगा। 1864 में इसको दे दिया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण परमाणु द्रव्यमान पे आधारित था? इनमें से नाम है आपके पास, डॉबरनियर है, मेंडलीव है, न्यूलैंड है, मोजले है। चार लोगों के नाम लिखे हैं, आप बस मुझे बताइए कि किसकी periodic table या किसका क्लासिफिकेशन एटॉमिक मास के बेसिस पे था, परमाणु द्रव्यमान के बेसिस पे था। इनमें से किसका periodic table जो है वो एटॉमिक मास के आधारित था? तो आप याद रखिए, पहली बात डोबरनियर, उसके बाद हम न्यूलैंड्स को ढूंढ लेंगे और मेंडलीव। डोबरनियर, न्यूलैंड्स और मेंडलीव, इन तीनों इन तीनों की थ्योरी किसके ऊपर थी आधारित? एटॉमिक मास के ऊपर, यानी कि परमाणु का द्रव्यमान बढ़े उस हिसाब से आप अरेंज कर दो, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। तो इसका जो परमाणु द्रव्यमान होगा वो इससे ज्यादा होगा, इसका परमाणु द्रव्यमान इससे ज्यादा होगा, यानी कि इंक्रीजिंग एटॉमिक मास, बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से उन्होंने उसको रख दिया, परमाणु द्रव्यमान। अच्छा, मोजले क्यों नहीं मार्क किया? मोजले अकेले ऐसे व्यक्ति थे, देखिए अगेन अगर मोजले मास नंबर पे लेके जाते चीजों को तो गड़बड़ होती, पर वो लेके ही क्यों जाते? उससे पहले तो नील बोर आ चुके थे जिन्होंने बता दिया कि एटॉमिक मास इतनी इंपॉर्टेंट चीज नहीं है, एटॉमिक नंबर ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, और उन्होंने नील बोर को कॉपी किया था, इसीलिए मोजले का एटॉमिक नंबर है, बाकी सबका एटॉमिक मास है। अष्टक का नियम केवल डैश तक लागू था, तो यहाँ पे फिर से वही question, option change, calcium. Newlands का अष्टक नियम केवल इन तत्वों पे लागू, इन तत्वों तक लागू था, घुमा फिरा के, लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। और अच्छा 2022 में भी था ये क्वेश्चन, ग्रुप डी के 2022 में भी सेम क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ठीक है।
Name the German chemist who grouped elements into triads into 1817 1817-16 में त्रिक के समूहीकृत कृत किसने एलिमेंट्स को आइडेंटिफाई किया था? टोटल कितने उन्होंने बनाए थे त्रिक? तीन। कितने त्रिक बनाए थे? याद रखिए टोटल तीन ट्रायड्स बनाए थे। अब तीन ही बना पाए, क्यों? जैसे ही चौथा बनाने गए, पांचवा बनाने गए, वो फेल हो गए। पांचवा तो बहुत ज्यादा फेल हो गया, फास्फोरस वाला जो था। तो यहाँ पे क्या याद रखना है, यहाँ पे क्वेश्चन का answer John Wolfgang Dobereiner, John Wolfgang Dobereiner. निम्नलिखित में से कौन सा त्रिक डोबर्नियर त्रय का प्रतिनिधित्व करता है? Lithium sodium potassium, lithium calcium chlorine, sodium strontium bromine और लिथियम पोटेशियम सोडियम। बताइए इनमें से कौन सा ऐसा जोड़ा है, तीन का है ये, ये तीन का ऐसा जोड़ा है जो कि जो पीरियोडिक ये ट्रायड जो था ना। अच्छा एक चीज याद रखिए, मैं भी बार बार कंफ्यूज कर रही हूँ, है ना। यहाँ पे जब भी हम बात करेंगे ट्रायड की बात करेंगे तो ट्रायड या त्रिक की जैसे ही मैं बात करती हूँ तो वो त्रिक जो है वो सिर्फ डॉबरनियर के लिए आता है। जब मैं बोलूँगी periodic table, वो आती है सिर्फ मेंडलीव के लिए। अष्टक नियम वो आता है न्यूलैंड्स के लिए। और जब हम बोलते हैं मॉडर्न periodic table, वो आती है हेनरी मोजले के लिए, ठीक है। डॉबर्नियर का ट्रायड इनमें से कौन सा मैच कर रहा है? पहला ही याद रख लीजिए, लिथियम सोडियम पोटेशियम, ये तीनों एक ही लाइन में भी आते हैं। ग्रुप वन में इनको इंक्लूड किया जाता है। लिथियम तीन, सोडियम ग्यारह, पोटेशियम नाइनटीन, तीन ग्यारह उन्नीस, ठीक है, तीन ग्यारह उन्नीस। त्रिक का नियम किसके द्वारा दिया गया था? ट्रायड का नियम किसने, किसके द्वारा दिया गया था? जे डब्ल्यू डॉबर्नियर। डॉबर्नियर त्रिक के पहले और तीसरे सदस्य जो हैं वो हैं फास्फोरस और एंटीमनी, ठीक है। फास्फोरस और एंटीमनी अगर पहले और तीसरे हैं तो ये बता दीजिए कि इस त्रिक का दूसरा सदस्य जो है वो कौन सा है? इस त्रिक का दूसरा सदस्य कौन सा है? देखो सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दो, जब भी मैंने बोला कि यहाँ पे ए एलिमेंट जो है वो सी एलिमेंट के साथ अगर आप ऐड करोगे और दो से डिवाइड करोगे तो जो बी है ना उसका एटॉमिक मास निकल के आपके पास आ जाएगा। तो ये कह रहे हैं कि फास्फोरस ए है, एंटीमनी सी है। तो अगर फास्फोरस और एंटीमनी को हमने ऐड किया तो आपके पास कौन सा यहाँ पे <clears throat> नया एलिमेंट या एक एलिमेंट नजर आएगा? क्या बात है, आर्सेनिक आएगा भाई, आर्सेनिक की बात कर रहे हैं, आर्सेनिक की बात कर रहे हैं, ठीक है। फास्फोरस आर्सेनिक एंटीमनी याद रख लीजिए, phosphorus arsenic antimony, phosphorus arsenic antimony, आपके पास तीन जो है ना ये एलिमेंट है, फास्फोरस आर्सेनिक एंटीमनी। जैसे आपने लिथियम सोडियम पोटेशियम पढ़ा है ना, ये एक ट्रिक है, वैसे ही फास्फोरस आर्सेनिक और एंटीमनी आपका एक और ट्रिक। निम्नलिखित में से कौन से डॉबर्नियर ट्रायड का तीसरा सदस्य है जिसका सदस्य लिथियम और कौन है? सोडियम है। बताइए, लिथियम और सोडियम के साथ एक सदस्य और भी होगा, डोबर्नियर ट्रायड कौन सा? ये क्वेश्चन भर भर के पूछे थे। ALP की तैयारी कर रहे हैं आप, 2018 के शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था और फिर अभी दोबारा भी आएगा। तीन एलिमेंट्स है आपके पास, ठीक है, इन तीनों में से चाहे तो पहला पूछ लेंगे, चाहे दूसरा, चाहे तीसरा। अब पहले में, इससे पहले क्वेश्चन में बीच वाला पूछा, यहाँ पे बोल दिया कि देखो तीसरा सदस्य आपको बताना है जिसमें लिथियम और सोडियम भी शामिल है। तो लिथियम सोडियम के साथ कौन होगा? पोटेशियम। तीन ग्यारह उन्नीस करके याद रखिए, ठीक है, तीन ग्यारह उन्नीस पोटेशियम हो गया। नेक्स्ट बताइए, डॉबरनियर के तीन तत्वों के समूह की पहचान का जो नाम था उन्होंने क्या रखा था? बार बार हम त्रिक वर्ड इस्तेमाल कर ही रहे हैं ना, तो ट्रायड करके याद रखिए, थ्रीज, टेट्राज या ट्राइटियम, ये नहीं लर्न कर लेना। और ट्राइटियम तो जो है ना वो हाइड्रोजन के आइसोटोप को बोला जाता है, प्रोट-, प्रोटीन, ड्यूट्रियम, प्रोटियम, प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्राइटियम, ठीक है। ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए और बताइए, जब तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो मध्य तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का लगभग औसत होता है। इस नियम को क्या बोलते हैं बताइए? जब हमने ये बोला कि elements are arranged in increasing order of atomic weight या mass, the atomic weight of the middle element is approximately the average of the atomic weight of the other two element. इसको हम क्या बोलते हैं? न्यूलैंड्स का अष्टक नियम बोलते हैं क्या? नहीं, डॉबरनियर ही बोलते हैं। डॉबरनियर का त्रिक नियम के नाम से इसको जाना जाता है। Melting point is very low, इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। बताइए, डैश का गलनांक बहुत कम होता है। मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? मेल्टिंग पॉइंट या गलनांक बिंदु हम उस बिंदु को बोलते हैं जहां पे कोई भी चीज अपने को सॉलिड से लिक्विड में परिवर्तित करने लगती है। इनमें से किसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा लो होता है बताइए? इसमें से किसका, अ, मेल्टिंग पॉइंट गलनांक बिंदु सबसे कम या बहुत कम होता है? किसका कम होगा बताओ? एक ऐसी चीज जिसको अगर आपने हाथ पे रखा तो ये, अ, पिघल जाएगा। भाई साहब जो वीडियो चल रहे हैं आप उनको पढ़िए ना, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम टॉपिक वाइज चीजें कर रहे हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है उसको मैं कराने लग रही हूँ। आप लोग भी जो बहुत इंपॉर्टेंट है उसको करिए। और ऐसा थोड़ी है कि कल ही एग्जाम है, है ना। केमिकल फॉर्मूलाज, बायोलॉजी, फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स, आपके और भी चीजें सब कुछ आपके हो जाएंगी। पहले आप पढ़ना शुरू करिए, है ना। नहीं तो अपना तो वो हाल है कि आज ही ऐसा है ना, आज ही एक ऐसी चीज करा दो, जड़ी बूटी ऐसी दे दो जिससे पूरा खत्म हो जाए, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। कंसिस्टेंट रहिए, चीजें कंटिन्यूअसली देखते रहिए, चीजें आपकी जरूर से कंप्लीट हो जाएंगी, ठीक है। चलिए ये बताइए, ऐसा एक चीज है जिसको अगर आप हाथ पे, अ, जो है ना वो रखोगे तो वो पिघलने लग जाएगा, कौन सी चीज है? वेरी गुड, गैलियम याद रख लीजिए, गैलियम और दूसरा है सीजियम।
गैलियम और सीजियम। गैलियम और सीजियम का मेल्टिंग पॉइंट इतना लो होता है कि अगर आप उसे हाथ पे रखोगे ना, सॉलिड कोई जैसे बॉक्स टाइप आप हाथ पे रखोगे, क्यूब टाइप, तो वो आपके हाथ पे ही पिघल जाएगा। इनका मेल्टिंग पॉइंट इतना ज्यादा लो होता है। अच्छा, स्ट्रॉन्गेस्ट या हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है? पूरी periodic table में हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है? चलिए मैं क्वेश्चन पूछती हूँ और आप बताइए। पूरी periodic table, भाई रुक जा भाई अनीश, क्या मतलब क्या है पंचायती, जो पढ़ पढ़ा रही हूं ना वो नहीं पढ़ना भाई को। केमिकल फॉर्मूलाज एक एक करके पढ़ेंगे ना कि जहाज बन जाए, बिल्कुल जहाज बनना है क्या? गैलेना कहां से आ गया भाई? रुक जा भाई, ठहर जा, कैसे कि वही वाला हिसाब नागमणि लेके जाएगा क्या वाला हिसाब किताब है ये भाई, नागमणि लेके जाएगा। पूरी क्लास एक एक करके होंगी ना कि सारी क्लासेस एक ही दिन में तो हो नहीं जाएंगी। बहुत ख्वाहिश है मेरी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान फिर भी कम निकले। अच्छा आराम से रुको, ये बताओ मुझे हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है? पूरी periodic table में जो मैंने पूछा है उसका आंसर दीजिए। पूरी periodic table में, पूरी periodic table बोला है मैंने, पूरी periodic table बोला है, यानी कि मैं पूरे 118 एलिमेंट्स की बात कर रही हूँ। Diamond is not an element, diamond जो है ना वो it's not an element, diamond element है नहीं। टंगस्टन आंसर तब होता जब आप जो है मैं आपसे ये पूछती कि जो मेटल है उसमें सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है, तो मेल्टिंग पॉइंट अगर मेटल का मैंने पूछा होता तो 2380 नहीं, ती-, तैतीस सौ अस्सी, three three eight zero degree centigrade होता है ना। अब आप यहाँ पे याद रखिए, अब यहाँ पे याद रखिए कि जब भी आप इस क्वेश्चन का आंसर करने लग रहे हैं, अगर मैंने मेटल पूछा है और मेरे ऑप्शन में टंगस्टन है यहाँ पे, तो आपके पास जो है ना वो टंगस्टन ऑप्शन में अगर है तो आंसर आएगा। द मोमेंट मैं आपसे ये पूछूं कि पूरी periodic table के 118 में से बताइए, तो आंसर आपको कार्बन देना होगा। क्या देना होगा? कार्बन। कार्बन का हाईएस्ट पॉइंट पूरी periodic table में लगभग 6000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जो कि सबसे ज्यादा है पूरी periodic table में। इसी कार्बन से बनता है डायमंड, तो डायमंड का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई है, लेकिन क्योंकि डायमंड जैसा कोई periodic table में एलिमेंट होता नहीं है, इसलिए मुझे डायमंड लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर ऑप्शन दिए होंगे तो अगर यहाँ पे अगर मेरे पास मेटल्स हैं तो आंसर मेरा टंगस्टन होगा। डब्ल्यू सिंबल के साथ टंगस्टन जो है वो हाईएस्ट, अ, मेल्टिंग पॉइंट दिखाता है। और डब्ल्यू अगर हम बात करते हैं तो 74 नंबर पे डब्ल्यू का हमारा एटॉमिक नंबर है। आप कार्बन करके याद रखिए, carbon has the maximum 6000 degree centigrade का मेल्टिंग पॉइंट है, जो पूरी periodic table में सबसे ज्यादा है। इस क्वेश्चन का आंसर गैलियम और ऑप्शन में सीजियम भी आ सकता है। गैलियम सीजियम दोनों के दोनों आपके हाथ पे पिघल सकते हैं। डोबर्नियर ने उत्प्रेरक के रूप में डैश का पहला अवलोकन किया था। अच्छा, कई लोग बोल रहे हैं कि हाथ पे सोडियम रख लेंगे तो भाई साहब सोडियम अगर आप हाथ पे रखोगे ना, सोडियम या पोटेशियम, अब अगर आपने हाथ पे सोडियम को रख लिया ना सोडियम तो जलेगा ही जलेगा, हाथ भी जलेगा। सोडियम और पोटेशियम हवा में आते ही रिएक्ट कर जाते हैं और आग लगा देते हैं, इसीलिए सोडियम को आप हाथ में नहीं रख सकते हो, ठीक है, है ना, याद रखिए। Dobereiner made the first observation of dash as a catalyst. इन्होंने डॉबरनियर ने ये कहा था कि ये एलिमेंट जो है ना ये कैटलिस्ट की तरह बिहेव कर सकता है। किसकी बात की थी? प्लैटिनम। और प्लैटिनम को यूज भी किया जाता है कई जगह पे, हाइड्रोजनेशन जब की जाती है तो प्लैटिनम यूज करते हैं। Who invented the periodic table? चलिए बताइए। हालाँकि क्वेश्चन बहुत आसान है क्योंकि हमारे ऑप्शन ही नहीं है। देखिए इस क्वेश्चन में ऐसे ऑप्शन ही नहीं है कि जिससे आपको बहलाया जा सके। आप याद रखिए मेंडलीफ की जो periodic table है उसको periodic table कहते हैं, ठीक है। न्यूलैंड्स ने जो दिया वो अष्टक नियम था, वो periodic table नहीं थी। जो डॉबरनियर ने दिया वो त्रिक था, और जो हेनरी मोजले दे रहे हैं वो मॉडर्न periodic table है। इसीलिए periodic table किसको कहते हैं? जो दिमित्री मेंडलीव ने दी थी। अच्छा एक चीज और, हालाँकि जो बच्चे पढ़े हैं उनको पता होगा, दिमित्री मेंडलीव ने अपनी periodic table अपनी माँ को समर्पित की थी। उन्होंने कहा था कि मेरी माँ ने सहा है जितने सालों मैंने ये periodic table पे काम किया है, मैंने रात रात भर मैं जगा हूँ, या जो periodic table बनने में जो टाइम पूरा गया है ना उसमें सब कुछ जो कंट्रीब्यूशन है वो मेरी मदर का है। तो ही donate, he actually contributed this periodic table to her mother. Tenth class की आप बुक पढ़ेंगे तो टेंथ क्लास की बुक में मेंडलीफ के बारे में ये लाइन मेंशन की गई है, ठीक है। चलिए, Mendeleev periodic table law was based on, Mendeleev की आवर्त सारणी किस चीज पे आधारित है? मेंडलीफ की periodic table किस चीज पे आधारित है, किस चीज पे आधारित थी? शादी होगी क्या? तुमने मैट्रिमोनियल खोला है क्या? ऐसा कुछ है क्या? मैट्रिमोनियल खोल के बैठे हो क्या चीज? क्या ही करना तुमको शादी में? बैंड बाजा बजाना है क्या, या कैटरिंग है तुम्हारी? चलिए, आवर्त सारणी periodic table की किस पे आधारित थी? तो हम मेंडलीफ की बात कर रहे हैं। मेंडलीफ की भी periodic table एटॉमिक मास यानी कि परमाणु द्रव्यमान पे आधारित थी। और ये स्टेटमेंट दी जाती है कि अगर मेंडलीव ने एटॉमिक नंबर के आधारित पे periodic table बनाई होती तो शायद वो बेस्ट होती, ठीक है, शायद बेस्ट होती। तुम रोजगार तो ले लो पहले, तब किसी की शादी। देख भाई कैसे कैसे लोग पूछते हैं कि आपकी शादी होगी है, जिनके खुद के रोजगार के लाले पड़े हैं, हैं? पहले रोजगार ले लो। चलिए रोजगार आ, है नहीं और फिर लाले पड़े हैं इनको यहाँ पे कि किसी दूसरे की शादी पूछ रहे हैं। पहला बढ़िया नौकरी वोकरी ले लो, तब जाके पूछो किसी से ये वाली बात, ठीक है। चलिए डीजे है तो अच्छी बात है, डीजे है तो बहुत ही अच्छी बात है, मेरे एक दो रिश्तेदारों की होने वाली है, तब वहां पे बात करेंगे, ठीक है। चलिए मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार आवर्त सारणी में तत्वों को डैश के आधारित पे व्यवस्थित किया था। अब पीछे क्वेश्चन से जरा ये वाले क्वेश्चन का आंसर देना यहाँ पे, ये वाला आंसर बताइए। मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार आवर्त सारणी में तत्वों को डैश के आधार पर व्यवस्थित किया गया था। हमको ये तो पता लग गया कि मेंडलीफ भी फंस गए पीछे वाले साइंटिस्ट के चलते। देखिए मेंडलीफ ने एक स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि जब पीछे के सारे साइंटिस्ट ने जो यहाँ पे अरेंजमेंट्स किए वो अगर मास के नंबर पे किए तो इसका मतलब मास एक इंपॉर्टेंट चीज होगी, तो मैं भी मास को ही फॉलो करूँगा, इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग एटॉमिक मास। ठीक है, जब मेंडलीफ ने अपना काम करना शुरू किया तो उन्हें कितने तत्वों के बारे में पता था, तो याद रखिए 63। और जब ऑक्टेव, न्यूलैंड्स ने शुरू किया तो 56, मात्र तीन साल के अंदर सात एलिमेंट्स की खोज हो गई थी, यानी कि एलिमेंट्स तो आपके खोजे ही जा रहे थे, है ना। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में अनदेखे तत्वों के लिए अंतराल या जगह छोड़ दिया, छोड़ दी गई थी। निम्नलिखित में से किस तत्व में आवर्त सारणी में स्थान मिला, यानी कि किसको बाद में आवर्त सारणी में स्थान मिला, तो आप जर्मेनियम करके याद रखें, जर्मेनियम को जगह दी गई थी। ऐसे ही करके सात टोटल एलिमेंट्स थे जिनको जगह दी गई थी, उनमें से एक था जर्मेनियम। periodic table के अंदर जो वर्टिकल कॉलम्स हैं उनको क्या कहा जाता है और हॉरिजॉन्टल रोज को क्या कहा जाता है। ऊर्ध्वार, ऊर्ध्वाधर स्तंभों और क्षैतिज पंक्तियों, ये पूछ रहे हैं आपसे। तो जो ऊर्ध्वार, ऊर्ध्वाधर स्तंभ हैं उनको आपने क्या बोला, ग्रुप, और जो आपकी क्षैतिज पंक्ति है उनको आप क्या बोलते हो, पीरियड। periodic table के अंदर this is your group, this is the period. Period मतलब आवर्त, ठीक है, आवर्त सारणी। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्तियों को क्या कहा जाता है, हॉरिजॉन्टल रोज को हम क्या कहते हैं, पीरियड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, period. Between the chemical properties Mendeleev focused on compound made with these elements. अच्छा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर बताइए। रासायनिक गुणों के बीच में मेंडलीफ ने इन तत्वों से बने यौगिक पे केंद्र आधारित किया। उन्होंने कहा कि अगर कोई मेटल, कोई नॉन मेटल या कोई एलिमेंट इन दो तत्वों के साथ रिएक्ट करता है, उसके बेसिस पे पूरी periodic table तैयार की गई है। उन्होंने किसके बेसिस पे पूरी periodic table तैयार की, ये इंपॉर्टेंट है, ये फिर से रिपीट करेगा। आगे जो बच्चे देने वाले हैं पेपर, इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ लीजिए, सुन लीजिए, ये क्वेश्चन फिर से रिपीट करेगा। This is your hydride and oxide, भाई साहब hydride and oxide, hydride and oxide, ठीक है, hydrides and oxide, hydrides and oxide. तो हाइड्राइड किसका बनेगा, हाइड्रोजन का। ऑक्साइड किसके बनेंगे, ऑक्सीजन के। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हर एक एलिमेंट के साथ रिएक्ट कराया गया कि हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करेगा या ऑक्सीजन को। आप सोचो कितना मुश्किल काम है, 63 एलिमेंट्स को हाइड्रोजन और ऑक्साइड के साथ केमिकल रिएक्शन कराएगी, तब जाके उसको periodic table में अरेंज यहाँ पे किया गया था, राइट। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के गुणों की आवर्त प्रकृति के डैश पर आधारित थी। तो मेंडलीफ की बात हो रही है, फिर से एटॉमिक मास आ जाएगा। Who is credited with classifying elements on the basis of atomic mass? तो एटॉमिक मास, uh, किसको बोला जाएगा? एटॉमिक मास के ऊपर क्लासिफिकेशन जो की गई थी वो यहाँ पे किसने की थी या किसके वजह से आप बोलते हो कि क्लासिफिकेशन की गई थी? अगेन जब ये क्वेश्चन आएगा तो अपने को याद रखना है कि देखो न्यूलैंड्स ने और डॉबरनियर ने भी मास नंबर को फॉलो किया था, लेकिन जब भी ये क्वेश्चन आता है तो दिमित्री मेंडलीव आंसर याद रखें, उसके अलावा और कुछ भी नहीं। तब आंसर डॉबरनियर पे भटकना नहीं है, आपको आंसर मेंडलीव ही देना है, हालाँकि सबने मास से ही किया है। Who, who, what did Dmitri Mendeleev theory was prepared for? तो periodic table of chemical elements, periodic table of chemical elements, तत्वों की आवर्त सारिणी बनाने वाले प्रथम वैज्ञानिक कौन थे? periodic table पहली बार किसने बनाई? तो मेंडलीव ने बनाई, इसीलिए इनको हम फादर ऑफ periodic table कहते हैं। हेनरी मोजले ने भले ही बढ़िया periodic table बन के तैयार करा दी, लेकिन जब बात की जाती है जनक कौन था periodic table का, हु इन्वेंटेड periodic table, तो हम यहाँ पे बोलते हैं, यहाँ पे मेंडलीव के लिए बोलते हैं, ठीक है। तत्वों के गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फल, फलन है। The properties of elements are the periodic function of their atomic masses. ये स्टेटमेंट कौन दे रहा है? ये स्टेटमेंट मेंडलीव्स की periodic table, periodic लॉ के हिसाब से दी गई थी। क्वेश्चन तीन बार पूछा है, हर एग्जाम में पूछा है, ग्रुप डी के अंदर, ALP के अंदर और एनटीपीसी के अंदर भी। ये क्वेश्चन इजी इसलिए लग रहा है क्योंकि आप सीक्वेंस में कर रहे हो, ठीक है। यही क्वेश्चन जब एग्जाम में आता है ना तो बच्चे ना कंप्यूटर से सोच रहे होते हैं भाई तू ही जवाब दे दे, मुझे तो आ नहीं रहा। आप लोग याद रखिए कैसे क्वेश्चन जो है ना वो आपके दिए जाते हैं, ठीक है। उस रूसी रासायनिक का नाम बताइए वैज्ञानिक जिसने प्रस्तावित किया कि तत्वों के गुण उनके परमाणु द्रव्यमान का एक आवर्धिक है, ठीक है। मेंडलीव रशियन थे, ठीक है। इससे ये क्वेश्चन याद रखना है कि Mendeleev was Russian. Mendeleev periodic table law state that the property of elements are the periodic function of their atomic masses, परमाणु द्रव्यमान। आरआरबी जेई, कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ा इस क्वेश्चन ने। Which of the following elements could not find a definite position in Mendeleev periodic table? अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, ये बताइए इनमें से ऐसा कौन सा तत्व है जो मेंडलीव की आवर्त सारिणी में एक निश्चित स्थान नहीं पा सका? निश्चित स्थान नहीं पा सका। कुमार प्र, Prakash, very good, congratulations and it was your effort. मेरी वजह से तो कोई कुछ नहीं बनेगा, मेरी वजह से बनते तो इस सब जनता कुछ ना कुछ बनी जाती है ना। चलिए, it is good to see the student already selected और जॉब कर रहे हैं, ऐसा देख के ज्यादा अच्छा लगता है। It is good. तो आगे भी तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए और क्लास अटेंड करते रहिए, है ना। चलिए बताइए इनमें से कौन सी यहाँ पे ऐसी चीज थी जिसको आ, मिला ही नहीं, तो आप याद रखिए हाइड्रोजन एक ऐसी एलिमेंट है जिसको मेंडलीफ की periodic table में जगह ही नहीं मिली। अच्छा, क्या फिर और periodic table में जगह मिली? नहीं मिली ना, किसी में भी नहीं मिली। हर किसी ने हाइड्रोजन को पहले ही नंबर पे रखा। जाके मोजले की थ्योरी में थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन किया गया, लेकिन वहां पे भी कंट्रोवर्सी है जिससे रिलेटेड आगे एक क्वेश्चन आएगा यहाँ पे, तो हाइड्रोजन करके याद रखें। मेंडलीव की आवर्त सारणी में निकल से पहले कौन सा एलिमेंट आता है? मेंडलीव की periodic table में निकल से पहले कौन सा एलिमेंट रखा गया है बताइए। यही जितने क्वेश्चंस एग्जाम के हैं ना वो मैंने सब उठा लिए ताकि आपको लगे, पता लगे कि कैसे क्वेश्चन है। पचास के बाद क्वेश्चन सारे मेरे हैं, तो वो भी एग्जाम के लिए ही हैं, वैसे तो एग्जाम के ही हैं, पर वो आपको रिपीटेड नहीं लगेंगे। ये थोड़ा सा लग रहा है ना, अच्छा पहला दूसरा तीसरा एक जैसे ही है। मेंडलीव की periodic table में निकिल से पहले किस चीज को रखा गया था? अच्छा, निकिल से पहले रखा गया था, क्या क्या मतलब है, क्यों ये स्टेटमेंट दी जा रही है? निकिल है ये, ठीक है, iron, cobalt, nickel, copper, zinc. आज भी तो निकिल से पहले ही रखा है कोबाल्ट, तो क्यों गड़बड़ हो रही है? मेंडलीव ने जब कोबाल्ट को निकिल से पहले रख दिया तो गुनाह हो गया है। अच्छा, लेकिन यहाँ पे गुनाह क्यों हुआ? क्योंकि मेंडलीव ने ये भी कहा था कि जो periodic table है वो परमाणु द्रव्यमान के आधारित पे है, ठीक है, परमाणु द्रव्यमान यानी कि मास के आधारित पे। अगर आप मास के आधार पे कर रहे हो तो जो निकिल है उसका मास जो है वो आइडियली कोबाल्ट से कम है और कोबाल्ट का द्रव्यमान ज्यादा है। तो अगर आपने मास के हिसाब से periodic table अरेंज की है तो आपका जो निकिल है वो यहाँ आना चाहिए, कोबाल्ट यहाँ आना चाहिए। लेकिन मेंडलीव ने एक, एक बात और बोली कि जो लोहा है, आयरन है, उसकी प्रॉपर्टीज इन दोनों से मिलती है, लेकिन उसकी प्रॉपर्टी कोबाल्ट से ज्यादा मैच करती है, निकल से थोड़ी कम। तो हमें आयरन के पास कोबाल्ट ही रखना पड़ेगा। यहाँ पे उन्होंने प्रॉपर्टीज को प्रायोरिटी दी, राइट right. लेकिन बाद में जब आपने एटॉमिक नंबर के हिसाब से periodic table अरेंज किया तो आपके पास यही पहले ही आ रहा है। तो मतलब ये है कि मेंडलीव भले ही एटॉमिक मास पे अपनी periodic table अरेंज करे थे, पर उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जहां पे चीजें उनको ऐसा लगा कि वेट या फिर कहीं ऐसा चीज है तो ये चीजें गड़बड़ हो सकती हैं अगर मैंने इसको हिलाया है ना। वो यहाँ रख सकते थे ना, सवाल ही नहीं उठता, उनका एक लिमिटेशन कम हो जाता, बट he knew कि फिजिकल प्रॉपर्टीज भी तो इंपॉर्टेंट है ना। तो कोबाल्ट करके इस क्वेश्चन का आंसर याद रखिए और इन तीनों को ध्यान में रखिएगा। आयरन, कोबाल्ट, निकिल एक अच्छी पेयर है periodic table में जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा तत्वों के वर्गीकरण से नए जो तत्व हैं उनको खोजा गया था, बताइए। The classification of elements by which of the following leads to discovery of new elements. ये periodic table के बाद ये पता लग गया था कि देखो यहां से ना आप एलिमेंट्स को खोज सकते हो, यानी कि आपको ये पता है कि जो आज हमारे पास एलिमेंट है वो 118 है।
आज है ना आज। लेकिन मेंडलीफ की periodic table में मेंडलीफ ने क्या किया था कि बहुत सारे एलिमेंट्स के लिए जगह छोड़ी। उन्होंने खुद से बोला कि देखो ऐसे एलिमेंट्स बाद में और डिस्कवर होंगे। दिस इज वेरी इंस्पायरिंग किसी भी साइंटिस्ट के लिए। और आगे उन्होंने बहुत सारे, जहां न्यूलैंड्स ने ना साइंटिस्ट का रास्ता रोक दिया, भाई इसके आगे एलिमेंट ही नहीं है, तो आदमी सोचेगा अच्छा है ही नहीं, इतना श्योरिटी से बोल रहे तो हम खोजते भी नहीं है। लेकिन मेंडलीव ने ये बोला कि बहुत सारे एलिमेंट्स हैं आगे, आप खोजो, मैंने जगह छोड़ी है, बहुत इजी कर दिया। तो याद रखिए डी, अ, डिमिट्री मेंडलीव करके, मेंडलीव की आवर्त सारिणी किस क्रम में व्यवस्थित थी? तो increasing order of atomic mass, ठीक है, increasing order of atomic mass. Mendeleev की आवर्त सारिणी में निम्नलिखित में से किस समूह के तत्वों को बाद में तालिका में स्थान मिला? अच्छा ये बताइए, मेंडलीव की आवर्त सारिणी को देखने के बाद कौन से ऐसे एलिमेंट हैं जिनको बाद में स्थान दिया गया? कौन से हैं? स्कैंडियम, गैलियम और आपका, अ, स्कैंडियम, गैलियम और calcium. Surat station, very good, Surat station पे, ठीक है, तो मैं याद रखूंगी, कभी सूरत गलती से इधर उधर घूमते घामते चले गए तो यहाँ पे कोई बैठा है जो हमको हेल्प कर सकता है ना। स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम करके याद रखें। मेंडलीव ने तीन एलिमेंट्स के लिए जगह छोड़ दी थी जिनको बाद में फिल किया गया था, वो थे कौन से? स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम। स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम, ठीक है। अब एक काम करना है प्रकाश, इस क्लास को शेयर करना है, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को ये बताते हुए कि देखो पढ़ के हो जाएगा सिलेक्शन, ठीक है, तो बस ये कर दो, शेयर कर दो इस क्लास को। मेंडलीव की आवर्त सारिणी डैश एक जर्मन पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। मेंडलीव ने periodic table कौन से साल में दी थी? 1869 के अंदर। कौन सा? 1869 के अंदर। लेकिन ये जो पब्लिकेशन था वो कब हुआ था? जर्मन मैगजीन में 1872 के अंदर, ठीक है, 1872 में जो है वो पब्लिकेशन हुआ था, लेकिन जो डिस्कवरी थी वो 1869 में हो चुकी थी। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडलीव की आवर्त सारिणी में एका एल्यूमिनियम, अ, की जगह लेता है? बताइए, एका एल्यूमिनियम की जगह कौन सा एलिमेंट रखा गया था? 1869 में पब्लिकेशन हो रही है और उसके बाद, अ, जो, अ, 1869 में सॉरी periodic table बन गई है पूरी, उसके बाद इसको इन्होंने पैटर्न कराया होगा या जो आईसीएन है उसको बताया होगा कि देखो मैंने बना ली पूरी, उन्होंने फिर चेक किया होगा, फिर इसको रेक्टिफाई किया होगा, फिर इसको परमिशन अप्रूवल दी होगी, फिर जो है वो जाके छप गई आपके किताब के अंदर, है ना। कौन सा तत्व मेंडलीव की आवर्त सारणी में एक एल्यूमिनियम की जगह ले रहे हैं? तो एक का एल्यूमिनियम की जगह कौन लेगा? क्या बात है, कंफ्यूजन है इसमें, पहले सारे आंसर देख लो फिर देखो मैंने आपको बताया है, जब आप एक का एल्यूमिनियम लिखो तो एल्यूमिनियम में एल आता है, आपको वो चुनना है आंसर जिसमें एल होता है। और आपको पता है तीन को जगह मिली है, गैलियम, जर्मेनियम, ठीक है, और स्कैंडियम, तीन को जगह मिली है। गैलियम में ही एल आता है, जर्मेनियम और स्कैंडियम में एल आता ही नहीं है, तो एल फॉर एल, ठीक है। गैलियम के बदले हमको क्या चाहिए, गैलियम के बदले हमको एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के बदले मतलब हमने क्या रख दिया, गैलियम रख दिया। इसको ऐसे ही लर्न करो वरना कंफ्यूजन होगी। एका सिलिकॉन की जगह किसको रखा गया, एका सिलिकॉन, एका सिलिकॉन की जगह किसको रखा गया बताओ, एका सिलिकॉन, एका सिलिकॉन की जगह किसको रखा गया? आपको पता है आपके पास सेमीकंडक्टर्स हैं, कितने सेमीकंडक्टर्स हैं, दो ही तो लर्न करने होते हैं, एक है सिलिकॉन और दूसरा है जर्मेनियम। तो जब आपके पास, अ, सेमीकंडक्टर ही दो हैं तो सिलिकॉन किस जगह किसको रखा होगा, जर्मेनियम को। किसको रखा होगा, जर्मेनियम को, बराबर है, सिलिकॉन की जगह जर्मेनियम। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडलीव की आवर्त सारिणी में एका बोरॉन, एका बोरॉन को रिप्लेस करेगा? बीपीएससी का क्या हो गया भाई, कहाँ कहाँ मुसीबत पड़ गई? बीपीएससी में टीचर नहीं है क्या? science के टीचर खत्म हो गए क्या बिहार में? एका का मतलब होता है, एका मतलब इसकी जगह। जर्मनी में उन्होंने ये शब्द लिखा कि देखो जैसे मैंने एका एल्यूमिनियम, एका वर्ड है, एका एल्यूमिनियम है, एक मैंने लिखा एका बोरॉन, ठीक है, एक मैंने लिखा एका, एका सिलिकॉन। तो हमने क्या किया कि एल्यूमिनियम, बोरॉन और सिलिकॉन हमारे पास पहले से था, लेकिन हमने इसके साथ एक जगह खाली छोड़ दी और उस खाली जगह को हमने लिख दिया एका। एका का मतलब ऐसे समझ लो आप कि इसकी जगह आपका दूसरा एलिमेंट आएगा जो इसकी तरह यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है, जो इसकी तरह आपके फीचर्स होंगे, फिजिकल मतलब फीचर। तो एल्यूमिनियम की जगह फिर बाद में किसको जगह मिली, गैलियम को, ठीक है। बोरॉन की जगह आपने जगह किसको दी, स्कैंडियम को। बोरॉन, एका बोरॉन की जगह स्कैंडियम रखा गया। और सिलिकॉन की जगह किसको जगह दी, जर्मेनियम। यानी कि मेंडलीव की ये अवधारणा थी, ये सोच थी कि बहुत सारे एलिमेंट्स नए डिस्कवर होंगे, उनमें से कुछ के लिए तो उन्होंने जगह ही छोड़ दी। देखो एल्यूमिनियम, फिर एका एल्यूमिनियम, तो एका एल्यूमिनियम के पास कौन आ गया, आ, आपका गैलियम आ गया, बोरॉन के साथ स्कैंडियम आ गया, और सिलिकॉन के साथ जो है वो जर्मनी, जर्मेनियम आ गया। सिलिकॉन का, आ, जो है वो यहाँ पे, आ, जर्मेनियम आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे, आ, बोरॉन की जगह क्या आ गया, स्कैंडियम आ गया, बोरॉन की जगह स्कैंडियम। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को इस प्रकार व्यवस्थित किया गया।
देखिए जो क्लासेस यहाँ पे ऑलरेडी चल रही है ना, और अगर आप चाहते हो कि science जो है वो आपको पढ़नी है बिहार के लिए भी, तो आप इन्हीं क्लासेस को आठ बजे वाली जो क्लासेस है उनको कंटिन्यू कर लीजिए। जितना भी कुछ मैं कराऊँगी वो आपके इन्हीं एग्जाम से रिलेटेड होगा। और science देखो हर जगह कॉमन होती है, science का मतलब science होता है भाई, science को आप किसी भी एग्जाम में बांटो मत, science हर जगह जो है वो एक ही एक ही जैसी होती है। तो आप science पढ़ना शुरू कर दो इसी क्लास से जो आठ बजे हर दिन होती है, ठीक है। अगर आपको लगे कि हाँ जो चीजें समझाई जा रही है वो समझ आ रही है तो कंटिन्यू कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। आधुनिक आवर्त सारिणी में तत्वों को इस प्रकार वर्गीकृत किया गया। मॉडर्न periodic table है, आंसर ध्यान से दीजिएगा। मॉडर्न periodic table, जो लोग बी आंसर दे रहे हैं बताइए जरा, increasing order of atomic mass, modern periodic table लिखा है। अब भी मैं क्लियर कर चुकी हूँ कि जब तक आप पीरियोडिक नंबर की, जब तक आप पीरियोडिक, जब तक आप खाली periodic table लिख रहे हो ना, खाली periodic table, तब तक आप मेंडलीफ पे हो। किस पे हो? मेंडलीफ पे हो। किस पे हो? मेंडलीफ पे हो। द मोमेंट आपने periodic table के आगे मॉडर्न periodic table लगा दिया, आप कहाँ पे आ जाओगे? आप मोजले पे आ जाओगे, ठीक है, आप मोजले पे आ जाओगे। किस पे आ जाओगे? मोजले। तो यहाँ पे आपको लिखना है increasing order of atomic number. और ये डिक्रीजिंग वाला बच्चा कौन है भाई? डिक्रीजिंग नहीं लिखना, आपकी periodic table डिक्रीजिंग तो हो ही नहीं सकती ना, इंक्रीजिंग है, तो ये increasing order of atomic number करके याद रखिए। अच्छा, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, ये कौन से पीरियड से रिलेट करता है? पीरियड से ही है, ग्रुप से तो नहीं है ये। सोडियम के साथ शुरू करें तो ग्यारह हो गया, सोडियम ग्यारह है, और क्लोरीन सत्रह हो गया यहाँ पे, आर्गन अठारह हो गया। ये एटॉमिक नंबर मैंने लिखे। ये sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, ये कौन से जो पीरियड है उसको बिलोंग करते हैं? कौन से पीरियड को बिलोंग करते हैं? तो याद रखिए hydrogen, lithium, sodium, hydrogen, lithium, sodium, ऐसे करके सीक्वेंस बनता है। सोडियम के नीचे आता है पोटेशियम, पोटेशियम के नीचे आता है रुबिडियम, रुबिडियम के नीचे सीजियम, सीजियम के नीचे फ्रेंशियम। तो हाइड्रोजन कौन सा पीरियड है? पहला। लिथियम कौन सा है? दूसरा। सोडियम तीसरा, पोटेशियम चौथा, रुबिडियम पांचवा, सीजियम छठा, फ्रेंशियम सातवां। तो यहाँ पे जब आप सोडियम की बात कर रहे हो तो कौन सा वाला एलिमेंट हो, कौन सा पीरियड हो गया? ये क्वेश्चन है जो पूछा जा रहा है, ठीक है। क्या होगा? फोर्थ लिखूं क्या? थर्ड लिखेंगे ना, तो सी ऑप्शन कर दीजिए, थर्ड हो गया। समझ आ गया? अब यहां से क्वेश्चन कोई भी आएगा आपको ऐसे ही लर्न करना है।
Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. पहला एलिमेंट हाइड्रोजन है पहले ग्रुप का, और फ्रेंशियम जो है वो आखिरी है, ठीक है। ऐसे करके याद रखिएगा, इसको नोट भी करते जाओ अगर आप पेपर पेन लेके बैठे हो। Element in the periodic table are arranged in the vertical columns. कितने वर्टिकल कॉलम्स हैं? वर्टिकल क्या होता है? ऊर्ध्वार, ऊर्ध्वाधर स्तंभ। कितने वर्टिकल कॉलम है? और जब भी वर्टिकल कॉलम आए, हम बात कर रहे हैं ग्रुप्स की। तो मॉडर्न periodic table में कितने टोटल ग्रुप्स हैं? अठारह। पीरियड पूछा जाएगा तो कितने लिखने हैं आपको? सात। पीरियड है सात, इस तरीके से ग्रुप्स हैं इस तरीके से अठारह ग्रुप्स जो हैं वो यहाँ पे याद रखिए, यहाँ पे सात, ठीक है। The modern periodic table is based on on the following. The modern periodic table is based on of the following element. किसके periodic table किसके बेसिस पे आधारित है आपकी? The modern periodic table is based on what? आपका एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या, ठीक है, परमाणु संख्या। और एक चीज और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज करके ना, please it is a request कि periodic table में don't go for the shortcuts. ये जो आप लर्न करते हो ना, बेटा मांगे स्कूटर कार, ये आज से नहीं चल रहे, ये हेलेना ने की उनसे फरियाद और इनसे फरियाद, ये आज से नहीं चल रहे, सालों हो गई हैं, सालों हो गई हैं इन थ्योरीज को या इन शॉर्टकट को इस्तेमाल करते हुए। कम से कम दस बारह साल से ये शॉर्टकट चल रहे हैं, बट मजाल अगर एक भी शॉर्टकट एग्जाम में काम हुई हो, एग्जाम में काम नहीं आता। जब आपको सौ क्वेश्चन के आंसर एक, जब आपके सामने ये है ना कि एक सौ बीस क्वेश्चन के आंसर आपको नब्बे मिनट में देने हैं, आपको पता है कि मेरे पास सेकंड्स का टाइम है, तो सेकंड के टाइम के लिए आप बैठ के वहाँ नहीं करोगे कि इसने की उससे फरियाद और फलाना ढिमका मांगे स्कूटर कार, उससे आपका कभी भी एग्जाम में आंसर टाइमली नहीं हो पाता। These are just time wasting thing. तो सिंपल याद रखो, हीलियम, लिथियम, सोडियम, शायद मेरे ख्याल ये ज्यादा इजी है। Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, potassium, rubidium, caesium, francium, कृपया करके यही लर्न करिए, बाकी नहीं। ये ना आपका एग्जाम में टाइम वेस्ट कराने वाली सारी चीजें होती हैं। जितने देखो मैंने क्या बोला, there is no shortcut for success. अगर सक्सेस का ना, सफलता का कोई बीच का छोटा रास्ता होता ना, तो सारी दुनिया सक्सेसफुल नहीं हो जाती, सारा बच्चा एग्जाम क्वालिफाई कर लेता। नाइन्टी परसेंट बच्चा यही लर्न करके बैठा है शॉर्टकट, लेकिन एग्जाम में सबसे ज्यादा मार्क्स किसके आते हैं? जो अपना प्रॉपर तरीके से, हर चीज का एक तरीका होता है ना पढ़ने का, डोंट यूज शॉर्टकट, ठीक है, शॉर्टकट यूज नहीं करने। एटॉमिक नंबर करके याद रखिए। मेंडलीव की आवर्त सारणी में बाद में खोजे जाने वाले तत्वों के लिए अंतराल छोड़ दिया गया था। निम्नलिखित में से किस तत्व को बाद में आवर्त सारणी की जगह आ, मिली थी या जो प्लेसमेंट है वो दिया गया था? तो याद रखिए दिस इज, मैंने ऐसे बच्चे देखे ना जो periodic table को पूरी को शॉर्टकट फॉर्म में लर्न करते हैं और चार में से एक भी क्वेश्चन का आंसर देके नहीं आते, जीरो करके आते हैं। <coughs> आप पढ़ाई करने का एक ही तरीका होता है, that is your long method, आपका जो प्रॉपर तरीका है। मतलब मेंडलीफ periodic table बनाते बनाते भाई वो शहीद हो गया आदमी, मोजले 26 साल की उम्र में सब समझ गया है ना, हर एलिमेंट को उन्होंने डिटेल में पढ़ा तभी तो चीजें समझ आई। ज्यादा शॉर्टकट अपनाओगे तो सक्सेस भी शॉर्टकट ही होगी, ये बात याद रखना। जर्मेनियम करके याद रखिए। किस तत्व के परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक, अच्छा आपसे सारे क्वेश्चन डिफरेंट होंगे, कोई रिपीटेड नहीं होगा, आंसर देते जाइए। किस तत्व के परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 282 होता है, बताइए। दो आठ, आ, किसी एक एलिमेंट का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो 282 है, ठीक है। ये किस समूह से संबंधित है, किस समूह से संबंधित है, ये कौन से ग्रुप को बिलोंग करता है, बताइए। ये कौन से ग्रुप को बिलोंग करता है? दो तीन, मतलब to which group it belongs, two three, four three, two one और थ्री टू। इसमें पीरियड भी लिखे हुए हैं ना, इसीलिए आपको ये दो अलग अलग तरीके से दिख रहा है, मतलब दो चीजें नजर आ रही है। अगर टू एट थ्री है तो इसका मतलब इसका पीरियड क्या है और ग्रुप क्या है, दोनों चीज बताइए। देखिए अगर मेरे पास किसी भी एलिमेंट के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो है, ठीक है, सबसे पहले तो ये कितने लेटर, कितने अल्फाबेट्स हैं, तीन है ना, तो इसका जो पीरियड है वो क्या है, तीन है, ठीक है, पीरियड है इसका तीसरा। दो क्या है, ये वैलेंसी, यानी कि इसका बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, तो यानी कि ग्रुप जो है वो क्या है, दूसरा। अब दो आठ दो को जरा जोड़ो, क्या बनेगा, बारह। बारह किसका होता है, सोडियम का ग्यारह, मैग्नीशियम का जो है वो बारह होता है। मैग्नीशियम periodic table में कहाँ आता है, तीसरे ग्रुप में आता है, सोडियम तीसरे ग्रुप में है, मैग्नीशियम तीसरे ग्रुप में है, ठीक है। अब यहाँ पे जो ग्रुप है वो कौन सा होगा, तो पहला ग्रुप सोडियम का हो गया, दूसरा ग्रुप जो है वो मैग्नीशियम का हो गया। ऐसे करके लर्न करना पड़ेगा। This belongs to third period और सेकेंड ग्रुप, ठीक है, third period second group, D जो है वो आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों की व्यवस्था उनके किस हिसाब से की गई थी? The arrangement of elements in the periodic table, modern periodic table किसके आधारित थी? Increasing atomic mass in period, increasing atomic number in horizontal rows, increasing atomic mass number in vertical rows, या फिर ग्रुप्स के हिसाब से। ग्रुप्स के हिसाब से किस हिसाब से रखा गया था? Increasing atomic number in horizontal rows, ठीक है, क्षैतिज पंक्तियों में परमाणु संख्या का बढ़ना, ये मॉडर्न periodic table का आधार है। आधुनिक आवर्त सारणी में आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ वाले तत्वों को कहां पे पाओगे, बताओ। अगर किसी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ है तो वो एलिमेंट आपको कहां पे, कौन से ग्रुप में दिखेगा?
अगर किसी भी इलेक्ट्रॉन की कॉन्फ़िगरेशन, कोई एलिमेंट, अच्छा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है कि अगर कोई भी एलिमेंट है एक्स, ठीक है, उसका जो एटॉमिक, अ, नंबर है वो है 12, उस 12 को आपने उसके इलेक्ट्रॉन के फिलिंग के हिसाब से भर दिया, that is your K L M के हिसाब से भर दिया। उसके बाद इसमें एस पी डी एफ भी लगा दिए। तो जब आप के एल एम एन शेल से भरते हो तो आप किसी भी एलिमेंट की एग्जैक्ट लोकेशन को पहचान सकते हो। तो आप कहाँ भरोगे इसको? ग्रुप नंबर 18। कैसे भाई? 2 8 क्या होता है? 10 होता है। और 10 किसका एटॉमिक नंबर है? नियॉन का। नियॉन क्या है? नोबल गैसेस है। नोबल गैसेस कहाँ रखी जाती हैं? ग्रुप नंबर 18 में। Element X forms a chloride with the formula XCl2, ठीक है, which is solid with high melting point. X would most likely be, ये होगा इनमें से जो है वो X क्या हो सकता है? अगर इसने बना दिया XCl2, XCl2, तो Cl क्लोराइड के साथ इनमें से कौन सा एलिमेंट बढ़िया तरीके से रिएक्शन करेगा? सबसे पहले यहाँ पे देखो, आपको सोडियम नहीं है लेना है, क्लोरीन 2 है, ठीक है, क्लोरीन 2 है, और सोडियम एक बार में सिर्फ एक ही अपना इलेक्ट्रॉन को दान में दे पाता है, इसीलिए सोडियम तो यहाँ पे है नहीं। यहाँ पे कोई ऐसी एलिमेंट होगी जो कि अपने 2 इलेक्ट्रॉन को दान में दे पाते हैं। इसमें बैलेंसी का खेल है, अगर आपको बैलेंसी आती है तो आप समझ पाओगे। राहुल गुप्ता बिल्कुल ठीक, यहाँ पे मैग्नीशियम जो है ना वो आंसर होगा, एमजी जो है वो आंसर होगा। Carbon belongs to second period and group number 15, ठीक है, बराबर है। कार्बन जो है उसकी पोजीशन क्या है? सेकंड तो ग्रुप में आता है और सेकंड पीरियड में आता है और ग्रुप नंबर है 14। तो सिलिकॉन जो है ना वो किसमें आता है? कार्बन के नीचे सिलिकॉन, 14 ग्रुप और थर्ड जो है वो पीरियड है। अगर कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 है तो सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? If the atomic number of carbon is 6, तो सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर हम कितना लिखते हैं? सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर क्या होता है? 14। कितना लिखते हैं? 14। कैसे लर्न कर सकते हो? 3 और 4, ठीक है, 3 और 4 कैसे हो गया? 2 8 4। देखो अगर मैं आपको पूछती कि आप सिर्फ इससे देख के आप मुझे बता दो, आपको नहीं लर्न है एटॉमिक नंबर, है ना। अगर आपको सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर नहीं लर्न है तो आप कैसे लर्न करोगे? थर्ड पीरियड है और चौदहवां फोर्टीन्थ जो है वो ग्रुप है, है ना। थर्ड पीरियड का मतलब है तीन लेटर, तीन एल, तीन नंबर्स हैं, तीन नंबर्स हैं, और ग्रुप नंबर 14 का मतलब है कि वैलेंसी उसकी 4 है, तो बाहर 4 होना चाहिए। 4 तभी होगा जब 8 और 2 आप ऑलरेडी भर चुके हो, तो दो आठ दस, दो आठ, अ, चार क्या हो गया? 14। तो सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर कितना होगा? 14। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, जहाँ पे कई, अभी यहाँ तो आपको पता है ना, कई बच्चों को पता है सिलिकॉन 14 होता है, लेकिन यहीं पे मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ जाऊँ ना यट्रियम या ऐसे एलिमेंट्स के लिए, तब भी, भी आप ना इनके बारे में बता सकते हो। 14 याद रखो।
आवर्त सारणी के आवर्त तीन और समूह सत्रह के तत्वों का परमाणु क्रमांक क्या होगा? अब एक चीज है जो आवर्त तीन में रखा हुआ है, बताओ, ये पीरियड नंबर थ्री में है, ठीक है, पीरियड नंबर थ्री में है। जब आप ग्रुप पे आए तो ग्रुप कौन सा हो गया? सेवनटीन हो गया। अब अगर ग्रुप नंबर सेवनटीन है, पीरियड नंबर जो है वो यहाँ पे तीन है, तो क्या होगा? अगर ग्रुप नंबर सेवनटीन है, पीरियड नंबर तीन है, तो आपका यहाँ पे कितना होगा एटॉमिक नंबर? देखो तीन का मतलब है तीन नंबर, है ना, ग्रुप नंबर सेवन का मतलब है कि आखिरी में सात होगा, है ना, सात का मतलब, मतलब सेवनटीन का मतलब सात आखिरी में होगा। आगे मैं दो आठ लगा लूं क्योंकि दो आठ पूरा हुआ होगा, यानी कि के और एल शेल पूरे हुए होंगे, तभी तो वो एम पे गया ना। टोटल कर लो, सत्रह हो गया। सत्रह किसका होगा यहाँ पे? क्लोरीन का होगा। सत्रह किसका है? क्लोरीन का। हेलोजन एटम है, क्लोरीन हो गया यहाँ पे सत्रह के साथ। अजय बताइए, which two elements will form the ionic compound? एक, चौदह और सत्रह, इनमें से कौन सा आयनिक कंपाउंड बनाएगा? आयनिक कंपाउंड क्या होते हैं? जो अपने आयंस को शेयर करते हैं। क्या करते हैं? आयंस को शेयर करते हैं। और पूरी periodic table में सबसे बेस्ट आयनिक कंपाउंड कौन बनाता है? ग्रुप नंबर वन और ग्रुप नंबर सत्रह। जब पहले और सत्रह के एलिमेंट्स आपस में मिलते हैं, जैसे NaCl, अभी पीछे आपने MgCl2 देखा, ये जो कंपाउंड्स हैं जो कि पहले ग्रुप के एलिमेंट और सत्रहवें ग्रुप के एलिमेंट से मिलके बनते हैं, उनको हम कहते हैं यहाँ पे बेस्ट आयनिक। वन फोर्टीन सेवन लिखा हुआ है तो वन फोर्टीन सेवन का मतलब ए और सी हो गया यहाँ पे, A and C, B option देना पड़ेगा। क्या आंसर देना है? बी ऑप्शन आएगा। एक आवर्त सारणी के समूह दो में एक तत्व एक्स समूह सत्रह से वाई के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है, तो ये यौगिक क्या बनाएगा? An element from the group two. अभी आपने इस क्वेश्चन का आंसर दिया है MgCl2, ठीक है, तो ये क्या हो गया? एक्स वाई टू, क्या हो गया? एक्स वाई टू। ये क्वेश्चन एग्जाम के हैं सारे के सारे, ठीक है, एक्स वाई टू। तो अगर आपका कोई भी ग्रुप टू किसके साथ रिएक्ट करेगा? ग्रुप सेवनटीन के साथ, तो ये ऐसे बनाएगा। अगर ग्रुप वन और सेवनटीन रिएक्ट करते तो क्या था? सिर्फ एक्स और वाई, जैसे NaCl, सोडियम और क्लोरीन, बस हो गया यहाँ पे, है ना। एक धातु एम आवर्त सारणी के पहले समूह में है, आवर्त सारणी के पहले ग्रुप में है, ठीक है, फर्स्ट ग्रुप में है एम। ये फॉर्मूला इसके ऑक्साइड के साथ क्या बनाएगा? अगर इसका ऑक्साइड बनेगा, ये मेंडलीफ का पूरा काम है, देखो मेंडलीफ ने किया था ये, तब जाके एलिमेंट्स को डिस्क्राइब किया। अगर ये पहले ग्रुप में है तो इसका जो फॉर्मूला इसके ऑक्साइड के साथ होगा वो क्या होगा? M A two, M O two, ठीक है, एन ए टू, जैसे एन ए ओ टू बनता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है ना, ऐसे करके, तो एम ओ टू करके याद रखना है, ऑक्साइड के साथ हमेशा टू में आएगा। अगर न्यूट्रल एटम की बात करें जो कि periodic table में है, जिसके इलेक्ट्रॉन्स के प्लस और सी एल माइनस जितने होंगे, बताइए कौन सा एलिमेंट periodic table में उतना एलिमेंट नंबर रखेगा जो के प्लस और सी एल माइनस के बराबर होगा?
के प्लस और Cl माइनस का मतलब क्या हो गया? के प्लस का मतलब हो गया पोटेशियम के पास 19 इलेक्ट्रॉन होते हैं, प्लस का मतलब है एक माइनस कर दीजिए, क्या हो गया 18। ठीक है, क्लोरीन माइनस का मतलब है क्लोरीन के पास 17 होते हैं इलेक्ट्रॉन, माइनस का मतलब होता है एक प्लस कर देते हैं यानी कि 18। तो ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो कि 18 इलेक्ट्रॉन्स को रख रहा है? ये क्वेश्चन आते हैं, ये चीजें आपसे पूछी जाएँगी। ये बताइए, आवर्त सारणी में उस तटस्थ परमाणु का नाम बताइए जिसमें K प्लस और Cl माइनस के बराबर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो होगा। बताइए, K प्लस और Cl माइनस के बराबर इलेक्ट्रॉन्स होंगे। ध्यान से समझना, चीजें बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। हमने K प्लस लिखा, इसका मतलब है ये कौन है? ये है कैटायन जो अपने इलेक्ट्रॉन्स को दान में देगा। हमने Cl माइनस रखा तो ये कौन है? एनायन जो हमेशा इलेक्ट्रॉन को दान में लेता है। मुझे बताना है एक ऐसा एलिमेंट, एग्जैक्टली आर्गन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि आर्गन का एटॉमिक नंबर भी क्या होता है? 18। तो अगर पोटेशियम का एटॉमिक नंबर 19 था, मैंने माइनस वन कर दिया तो वो 18 हो गया। क्लोरीन माइनस वन था जिसमें 17 था और एक इलेक्ट्रॉन ये लेके माइनस होता है तो यानी कि ये 18 हो गया, तो 18 18 आर्गन करके याद रखिए, important. An element X has mass number 40, ठीक है, इसके पास न्यूट्रॉन्स कितने हैं? 21 है। न्यूट्रॉन्स कितने हैं? 21 है। To which group of the periodic table does it belong? अगर मास नंबर 40 है, मास नंबर 40 है, मास नंबर, और मास नंबर 40 किसका होता है? एक ही एलिमेंट है जिसका मास नंबर 40 होता है, ठीक है, एक, एक ही एलिमेंट है जिसका मास नंबर 40 होता है। अगर मास नंबर 40 है तो इसका मतलब एटॉमिक नंबर कितना रहा होगा? 20। 20 क्या है? कैल्शियम। कैल्शियम। भाई साहब इस क्लास को देखने से पहले आपको एक बार एटॉम periodic table देखनी पड़ेगी। आर्गन क्या होता है? कई बच्चों के दिमाग से ऊपर से जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि periodic table आपने पढ़ी नहीं है। आप में से किसने 1 टू 30 periodic table के एलिमेंट्स पढ़े हैं? 1 से 30 तक periodic table के एलिमेंट्स आपको पढ़ने पड़ेंगे, लर्न करने पड़ेंगे। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, ये ऐसे करके आपको 1 से 30 तक के एलिमेंट नंबर लर्न करने पड़ेंगे, तभी ये चैप्टर जो है वो आपको समझ भी आएगा पूरी तरीके से। बहरहाल मैं आपको वो क्वेश्चन करा रही हूँ जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और हर क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट है उसकी हम बात करेंगे। अब अगर यहाँ पे मैंने आपसे पूछा कि कैल्शियम कौन से, अ, ग्रुप को बिलोंग करता है, तो याद रखिए कैल्शियम जो है वो कहाँ पे, अगर 40 मास नंबर है और आपका ये कौन से ग्रुप को बिलोंग करेगा? ग्रुप 1, 2881 को बिलोंग करेगा। किसको? अच्छा नहीं, पोटेशियम और कैल्शियम, पोटेशियम के बाद कैल्शियम आएगा, तो अगर 2882 है तो ग्रुप नंबर 2 को बिलोंग करेगा। किसको?
ग्रुप नंबर टू को बिलोंग करेगा। कैल्शियम किसको बिलोंग करता है भाई? ग्रुप नंबर टू को बिलोंग करता है, है ना। कैल-, सो पोटेशियम के बाद आता है ना कैल्शियम, तो पोटेशियम और कैल्शियम, पोटेशियम और कैल्शियम करके याद रखिए भाई। आपको periodic table लर्न करनी पड़ेगी, ठीक है, periodic table. तो यहाँ पे ग्रुप नंबर टू आंसर हो गया। ये बताइए, which of the following set of element are written in the order of increasing metallic character. Metallic character के इंक्रीज होते हुए क्रम में लिखिए। पोटेशियम 39.5 ही लिखते हैं, 40 नहीं लिखते। 40 एटॉमिक मास दिया हुआ है, 40 एटॉमिक मास है। निम्नलिखित में से तत्वों का समूह उनके बढ़ते हुए धात्विक, धात्विक मतलब कौन ज्यादा मेटल है, तो यहाँ पे हमको क्या लिखना है, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ऐसे करके आपकी जो ग्रुप्स हैं उनकी बात हमने यहाँ पे कर ली है। मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है कि जब आप periodic table में होते हो तो आपकी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो सारा मेटल होता है, यानी कि वो धातु गुण दिखाएँगे, और जो राइट हैंड साइड होते हैं उसमें नॉन मेटल होते हैं, नॉन मेटल जो है वो अधातु गुण दिखाएँगे। तो मेटालिक कैरेक्टर लेफ्ट साइड है। अब जब यहाँ पे जब आप देखते हो तो कार्बन है ना, कार्बन को देखो, कार्बन है इसमें, ठीक है, उसके अलावा एल्यूमिनियम और आपका ये जो, अ, ली-, यहाँ पे लिथियम है, ये एलिमेंट्स जो है वो बढ़ता हुआ ग्रुप नहीं दिखा रहे हैं, इसलिए हमने डी आंसर किया। किस तत्व के परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 287 होता है और रासायनिक रूप से ये निम्नलिखित में से किस तत्व के समान होता है? अगर मैंने लिखा यहाँ पे कि 287, 287 का मतलब है 17, है ना। आप ये बताओ कि केमिकली ये किसके बराबर होगा, केमिकली ये किसके जैसा होगा, केमिकली किसके जैसा होगा, इसी के ग्रुप के लिए होगा। केमिकली ये किसके बराबर होगा, इसी के ग्रुप के लिए होगा, जो इसका ग्रुप है उसी के ही जैसा होगा। अब जो हमारे पास यहाँ पे जो आपका ग्रुप है उसमें क्या आता है, आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ये चारों जो एलिमेंट हैं जो कि कौन से ग्रुप को बिलोंग करते हैं, 17 को बिलोंग करते हैं, इनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं और फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं वो एक जैसी होंगी। तो क्लोरीन की प्रॉपर्टी किसके जैसी दिखेगी, फ्लोरीन के जैसी। इन तीनों के जैसी दिखेगी, नहीं दिखेगी। किसके जैसी, फ्लोरीन के जैसी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा समूह 17, ग्रुप नंबर 17 का सबसे ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट होता है? थोड़ा सा इसमें आपको ना रिवाइज करनी पड़ेगी चीजें। इसमें जब आप ये चैप्टर कर रहे होगे तो आप हमेशा याद रखो कि सबसे पहले periodic table लर्न करनी है। इसमें बिना periodic table लर्न करे चीजें आपसे होंगी नहीं, इसलिए एक बार जब ये क्वेश्चंस करने बैठो तो periodic table जो है ना वो आप जरूर से लर्न करो, तभी आपको ये समझ भी आएगा। 17 का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा होता है? 17 का सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है?
आप याद रखिए फ्लोरीन। 17 पहले तो आपको पता होना चाहिए, ऑक्सीजन, सोडियम, मैग्नीशियम ये आती नहीं 17 में। 17 में कौन कौन आता है? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। और इन चारों में सबसे ज्यादा रिएक्टिव भी कौन होता है? सच में भी फ्लोरीन होता है। अगर ऑप्शन उसके भी दिए होते तो भी फ्लोरीन ही सबसे ज्यादा रिएक्टिव होता है, तो फ्लोरीन करके याद रखिए। बाकी यहाँ आपसे बस जानने की कोशिश की गई है। एटॉमिक रेडियस, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन अगर मेरे पास तीन एलिमेंट है तो सबसे ज्यादा एटॉमिक ऑक्सीजन जो है radii, atomic radii, sorry atomic radii किसकी होगी? तो याद रखिए कि फ्लोरीन की एटॉमिक रेडियाई, ऑक्सीजन की और नाइट्रोजन की हम ऐसे अरेंज करते हैं और हमेशा यही क्वेश्चन आएगा, इंक्रीजिंग एटॉमिक रेडियस। ये क्यों? क्योंकि हम लेफ्ट से राइट की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? लेफ्ट से राइट की बात कर रहे हैं। तो ये हमारी जो एटॉमिक रेडियस होती है वो घटती है। इसमें करेक्ट सीक्वेंस पूछा है, जब आप इधर से इधर जाते हो तो एटॉमिक रेडियस क्या होती है? घटती है। इसमें पूछा है कि फ्लोरीन, क्लोरीन, नाइट्रोजन के हिसाब से, तो फ्लोरीन यहाँ पे है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन आपके एक साथ रखे हुए हैं, तो आपका डी ऑप्शन सही आंसर होगा। आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर, यानी कि लेफ्ट से राइट है ना, लेफ्ट से अगर आप राइट जा रहे हो तो जो इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रोपॉजिटिव, अ, नेचर है वो क्या होगा? अगर आप लेफ्ट से राइट जा रहे हो, periodic table में आप लेफ्ट पे हो, ठीक है, और आप राइट जा रहे हो, लेफ्ट से राइट जा रहे हो, ठीक है, तो आपका जो periodic table में इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर है वो घटेगा बढ़ेगा क्या होगा बताओ? ये मैं इसीलिए करा रही हूँ क्वेश्चन ताकि आपको ये रियलाइज हो कि इसकी थ्योरी आपको बढ़िया से करनी पड़ेगी, बिना थ्योरी के ये चैप्टर नहीं होगा। इसीलिए जब आगे के अब सेशंस होंगे थ्योरी के, periodic table अब मैं आपको थ्योरी में पार्ट्स में कराऊँगी, है ना। जब चार थ्योरी के पार्ट कंप्लीट हो जाएँगे उसके बाद हम बढ़ेंगे इसके ट्रेंड्स पे, राइट। तो सीक्वेंस में फॉलो करो, क्वेश्चन पहले ही रख लो और मैं आपको बाद में भी दूँगी ये सारे क्वेश्चन और भी बढ़ा के दूँगी। बस ये है कि आपको इंपॉर्टेंस समझ आनी चाहिए थ्योरी की। कई बार ना हम सिर्फ क्वेश्चन पे जब फोकस करते हैं ना तो हमको लगता है अच्छा थ्योरी तो जरूरी है ही नहीं। अब आप बताओ इन क्वेश्चन से कौन बच्चा ये मानता है कि बिना थ्योरी के भी मैं एग्जाम क्वालिफाई कर सकता हूँ, बिना थ्योरी के? कई बच्चों को ये तो मैम क्वेश्चन दे दो ना पांच छह हजार हो जाएँगे हमारा एग्जाम क्लियर। अब आप बता दो, मजाल है जो इसमें से आप ऐसे क्वेश्चन कर सको जब आपके पास थ्योरी नहीं है। इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर की बात की है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर लेफ्ट से राइट जाते समय क्या होगा? घटेगा। क्या होगा? घटेगा। कैसे लर्न करना है? राइट में आपके पास फ्लोरीन रखा हुआ है और फ्लोरीन हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव को शो करता है, हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव। अब जो चीज इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसका मतलब इलेक्ट्रोपॉजिटिव जो है वो क्या होगा? घट गया होगा। इस तरफ जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है और इस तरफ इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी घटती है। लेफ्ट से राइट जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है तो इसका मतलब इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी क्या होगी, घटेगी। ठीक है, यहाँ पे डिक्रीज करके याद रख लो और ध्यान दे लो, याद कर लो, सोच लो और इसको अपने एकदम जहन में उतार लो कि कुछ टॉपिक को बिना थ्योरी के आंसर कर ही नहीं पाओगे। इसीलिए मैंने शुरू में ही बोला कि this is first set we are doing. इसके बाद मैं एक और सेट कराऊँगी जहाँ पे एक्चुअली में आपको पता होगा कि थ्योरी जो है ना वो नहीं करने पे कितना आप समझ रहे थे और थ्योरी कंप्लीट करने पे कितना समझ रहे थे। आवर्त सारिणी के आवर्त में बाएँ से दाएँ, बाएँ से दाएँ, बाएँ से दाएँ मतलब लेफ्ट टू राइट हो गया। परमाणु का आकार यानी कि एटम का रेडियस है ना, on moving from left to right in a period of periodic table the size of atom, atom का जो साइज है उसका क्या होगा, एटम का साइज जो है वो क्या होगा, वो हमेशा डिक्रीज होता है। एटम का साइज डिक्रीज होता है। आपको कैसे लर्न करना है, याद रखो कि जो सोडियम होता है ना उसका एटम का साइज बड़ा होता है, लेकिन इसी लाइन में जब आप फ्लोरीन की तरफ जाते हो उसका एटम का साइज छोटा होता है। ठीक है, फ्लोरीन का एटम का साइज छोटा होता है जबकि सोडियम का एटम का साइज बड़ा होता है। तो जब आप लेफ्ट से राइट, एक एक लाइन है जो लर्न करना है, हाँ एग्जैक्टली, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज हो रही है, इधर से इधर जाते में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है, इसीलिए सोडियम अपने इलेक्ट्रॉन को इतना कस के नहीं पकड़ता, लेकिन फ्लोरीन अपने इलेक्ट्रॉन्स को ऐसे कस के दबा के पकड़ेगा। तो जो रेडियस है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, रेडियस घट जाएगी। बताओ अब समझ आया? कुछ कुछ चीजें समझ भी आएँगी, ऐसा नहीं है कि कुछ भी समझ नहीं आएगा, समझ तो आएगा ही ना। तो यहाँ से यहाँ जाते में दो चीजें याद रखनी है, एटॉमिक रेडियस जो होता है, परमाणु त्रिज्या जो होती है वो भी घटती है, और यहाँ से यहाँ जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है वो बढ़ती है, और यहाँ से ये जाने पे इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी जो है वो भी घटती है। ठीक है, तीनों चीज लर्न कर लो, ठीक है, तीनों से तीनों चीजें लर्न कर लो और एक एक स्टेप करो, ऐसा नहीं एक ही साथ सब नहीं सीखो, एक एक स्टेप पढ़ो। एटॉमिक रेडियस घटेगी, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी घटेगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी, तो क्वेश्चन का आंसर डिक्रीज हो गया। Which group elements are called as transition, इनमें से कौन से ग्रुप के एलिमेंट्स को संक्रमण धातु कहा जाता है, संक्रमण, तो याद रखिए ग्रुप नंबर तीन से बारह, समूह संख्या तीन से बारह। ठीक है, एक तत्व एम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ चार है, तो आधुनिक आवर्त सारिणी में तत्व एम को कौन से ग्रुप में रखा गया होगा, दो आठ चार है, दो आठ चार का मतलब हो गया चौदह, चौदह है तो कौन से ग्रुप में रखा गया हो, दो आठ चार होता क्या है, दो आठ चार मतलब चौदह, अभी आपने आंसर दिया चौदह होता है सिलिकॉन, और सिलिकॉन है तो कौन से ग्रुप में रखा हो गया, फोर्टीन्थ ग्रुप में रखा होगा। ठीक है, फोर्टीन्थ ग्रुप में रखा गया होगा। देखो मैंने बोला सीक्वेंस है, हर चीज का सीक्वेंस है, जिनको लगा भाई मुझे समझ नहीं आ रहा, छोड़ दिया, नहीं पढ़ा, लेकिन आप समझो।
कई बार ये कहते हैं कि पहले किसी भी चैप्टर को करने से उसके अगर थोड़ा बहुत आपको नॉलेज है तो पहले उसके क्वेश्चन कर लो, ताकि आपको ना उस लेवल पता लग जाए कि वो टॉपिक आपसे किस लेवल पे पूछा जा सकता है। तो पहला स्टेप होता है कुछ क्वेश्चंस कर लेना, फिर होता है थ्योरी करना, थ्योरी करो अब उस चैप्टर की पूरी, उसके बाद फिर क्वेश्चन करो, तब एक टॉपिक कंप्लीट होता है। चौदह सिलिकॉन, ग्रुप बी कौन सा होगा? चौदह। Which of the following element has two shells and both are completely filled? Two shell का मतलब हो गया टोटल हमारे पास होते हैं चार shell, K L M N. Complete कब होते हैं? जब इनमें दो इसमें आ गया, आठ इसमें पूरा हो गया, अठारह इसमें हो गया और बत्तीस इसमें हो गया। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन्स पूरे भर गए तो हम कहेंगे कि शेल कंप्लीट हो गया। क्या हो गया? शेल कंप्लीट हो गया। अगर शेल कंप्लीट है तो इसका मतलब है कि नियॉन की बात हो रही है, हीलियम यहाँ पे दो रख रहे हैं, कैल्शियम जो है वो बीस रखता है इलेक्ट्रॉन नंबर, तो दो आठ आठ दो हो गया। बोरॉन जो है hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron पांच, तो दो तीन, तो यहाँ पे नियॉन याद रखिए। नियॉन के जो दो शेल होते, अच्छा हीलियम क्यों नहीं लिखा? क्योंकि लिखा है दो शेल, ठीक है, दो शेल, दो शेल है। हीलियम के खाली एक ही शेल भरा होता है, नियॉन के दो शेल भरे होते हैं, दो आठ करके उसका भरा होता है। इस, इस इमेज को देखो, ठीक है, the image shows an element with its atomic number and mass number. 15 phosphorus, 31 जो है वो इसका एटॉमिक मास है। ये कौन से ग्रुप और पीरियड में आएगा? ये कौन से ग्रुप और पीरियड में आएगा? क्वेश्चन करो, इनसे भागो नहीं। कई बच्चों को लगता है अरे बाप रे ये क्या ही करा दिया, परमाणु बम जैसे फेंक रही है मैडम, तो कुछ नहीं समझ आ रहा। लेकिन करो, डटे रहो, क्वेश्चन देखो कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि जब मैं थ्योरी कराऊंगी तभी ध्यान दे पाओगे। वही अपनी चीजों को ताकतवर बना पाता है जिसको पता है कि मेरी कमजोरी कहाँ पे है। जब आपको मैं थ्योरी करा रही होंगी तो आप ध्यान ही नहीं दोगे, क्योंकि आपको पता ही नहीं है मेरी कमजोरी क्या है। आपको जब चीजें पता होंगी तब आपको पता रहता है कि हमें कहाँ पे फोकस करना है और कितना करना है। ग्रुप नंबर 15, पीरियड नंबर 3, देखो दो आठ पंद्रह लिखा हुआ है ना, पंद्रह का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितनी हो जाएगी, पहले मैंने दो भर दिया कंप्लीट हो गया, आठ भर दिया कंप्लीट हो गया, अभी पांच बचा। तो अब मैंने क्या बोला था, तीन जगह पे नंबर रखे हुए हैं, वन टू थ्री, यानी कि जितनी जगह पे नंबर होते हैं वो पीरियड होता है। क्या होता है, पीरियड होता है। लास्ट वाला जो एलिमेंट है, मतलब जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है, अगर वो चार से कम है तो ऐड नहीं करना, अगर वो चार से ज्यादा है तो दस के साथ ऐड कर दो, यानी कि पंद्रह, ठीक है, फिफ्टीन हो गया, तो ग्रुप हो गया फिफ्टीन, पीरियड हो गया थ्री। जल्दी से बताओ कितनों को ये बात समझ आ गई, ताकि आगे के क्वेश्चन आप कर पाओ। मैं फिर से बता देती हूँ, मेरे पास एटॉमिक नंबर है पंद्रह, ठीक है, मैंने उसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखी दो आठ छह, क्या लिखी, दो आठ छह।
दो आठ छह का मतलब है कि कितने नंबर जगह पे भरे गए, एक जगह पे, दो जगह पे, तीन, यानी कि जितनी जगह आपने भरा, तीन भरा, वो हो गया आपका पीरियड। क्या हो गया? पीरियड। आखिरी, अच्छा पांच है यहाँ पे, पांच है ना, तो आखिरी है पांच। अगर ये चार से कम होता या चार होता तो मैं इसको माइनस नहीं करती, मतलब प्लस नहीं करती, लेकिन क्योंकि ये चार से ज्यादा है तो मैं चार से ज्यादा होते ही इसको दस से प्लस करूंगी, यानी कि फिफ्टीन। तो फिफ्टीन मेरा ग्रुप हो गया और तीसरा जो है वो मेरा पीरियड हो गया। ठीक है, आंसर हो गया यहाँ पे आपका ग्रुप फिफ्टीन पीरियड थ्री। अब जैसे देखो सत्रह की बात करते हैं, टू एट सेवन, दो आठ सात, कितनी जगह भर गया ये दो आठ सात, तीन जगह, वन टू थ्री, यानी कि ग्रुप कौन सा है, तीसरा हो गया। और ये कौन से ग्रुप में, यहाँ पे सात है, ठीक है, सात लिखा हुआ है, सात का मतलब है दस, ये चार से ज्यादा है, चार से ज्यादा होते ही प्लस कर दो तो सेवनटीन्थ इसका ग्रुप हो गया, पीरियड जो है वो उसका थर्ड हो गया। बस इतनी सी चीजें हैं, कभी समझनी भी होती हैं चीजें ना, कभी समझना भी होता है। अब एक और कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए नाइनटीन की बात करते हैं, नाइनटीन में क्या हो गया, दो आठ आठ एक, नाइनटीन की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितनी हो जाएगी, दो आठ आठ एक। ठीक है, अब ये कितनी जगह इलेक्ट्रॉन्स भरे गए हैं, एक दो तीन चार, यानी कि नाइनटीन वाला जो एलिमेंट है वो कौन से ग्रुप में होगा, कौन से पीरियड में होगा, चौथे में, चार जगह भरी गई है ना। अब देखो एक, मैंने कहा जब भी चार से कम हो तो प्लस नहीं करना, यानी कि इसका ग्रुप कौन सा होगा, एक होगा, सिंपल सा है। चौथे पीरियड और पहले ग्रुप में आएगा। नाइनटीन क्या होता है, पोटेशियम, के जिसको हम लिखते हैं, रख के देख लो पोटेशियम कहाँ आता है। एक और बताती हूँ, मान लीजिए मैंने लिखा टू एट एट टू, ठीक है, अब ये कितनी जगहों पे हमने नंबर भरे, एक दो तीन और चार, यानी कि चार कितने हो गए, पीरियड हो गया, चौथा पीरियड हो गया, ये चौथे पीरियड में है। ठीक है, अब दो पीछे देखो दो है, है ना, तो दस से प्लस नहीं करना, चार से कम है तो प्लस नहीं करना, सीधा सा ग्रुप जो है वो कौन सा हो गया, दूसरा। चौथा पीरियड और दूसरे ग्रुप में कितना यहाँ पे एलिमेंट्स, कितना इलेक्ट्रॉन है आपके पास, हो गया यहाँ पे बीस, बीस किसका होता है, कैल्शियम, कैल्शियम पोटेशियम के आगे रखा हुआ है, यानी कि ग्रुप नंबर टू में हो गया। किसमें हो गया, ग्रुप नंबर टू में। इसके आगे आप कुछ भी ऐड कर लो, इक्कीस कर लो, इक्कीस कर लो, है ना, इक्कीस में तीन आ जाएगा यहाँ पे, तीन, तीन का मतलब हो गया कि तीसरे ग्रुप में है, तो जैसे ही मैंने इक्कीस किया ये हो गया स्कैंडियम, स्कैंडियम चौथा ग्रुप, चौथा, चौथा सॉरी पीरियड और तीसरा ग्रुप स्कैंडियम हो गया। ऐसे करके देखना सारे एलिमेंट्स का आप ऐसे कर पाओगे। यहाँ पे आंसर ये हो गया। ठीक है, अगला देखो, बोरॉन एक धातु है, बोरॉन एक अधातु है, बोरॉन नॉन मेटल है, जिसको ग्रुप नंबर थर्टीन और पीरियड नंबर टू में भरा हुआ है। ये बोरॉन जो है वो How can boron form bonds with other element. अच्छा, अगर बोरॉन है, ठीक है, बोरॉन कहाँ पे आपने रखा है, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, thirteenth group में है। अब बोरॉन जो है उसका एटॉमिक नंबर होता है पांच, पांच, पांच की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितनी है, दो और तीन। अब आप बताओ ये अपने आप को कैसे, अपने आप को कैसे अपना यहाँ पे, हाँ, जो आपके लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है उससे ग्रुप डिसाइड होता है और टोटल कितनी जगह इलेक्ट्रॉन्स भरे गए हैं उससे पीरियड डिसाइड होता है। वेरी गुड, ये स्टेटमेंट ठीक है, क्रिस्प। लास्ट में जो इलेक्ट्रॉन है उससे आप ग्रुप्स डिसाइड करते हो और टोटल कितनी जगह इलेक्ट्रॉन्स को भरा है उससे आप पीरियड डिसाइड करते हो, ठीक है। अब ये देखो बोरॉन है, दो तीन इसका एटॉमिक नंबर है। अब ये कितने इलेक्ट्रॉन्स को दान में दे या ले, शेयरिंग पांच इलेक्ट्रॉन, शेयरिंग तीन इलेक्ट्रॉन, शेयरिंग दो इलेक्ट्रॉन और शेयरिंग एक इलेक्ट्रॉन। तो इसके पास देखो एक से काम नहीं चलेगा, अगर ये एक मान लो किसी से शेयर करेगा, पांच इसके साथ कोई शेयर नहीं करेगा। हमसे हमारी, आ, री, हमारी देखो हमारी औकात से ज्यादा कोई हमें चीजें नहीं देता। अब आप याद रखो बोरॉन की अगर तीन है ना तो तीन से ज्यादा आपको कोई इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, आपको शेयर करने पड़ेंगे। और शेयर आप कैसे करोगे यहाँ पे, तीन के साथ। तो अगर बोरॉन है तो वो तीन के साथ शेयर करता है, नाइट्रोजन भी शेयर करता है तीन के साथ, ठीक है, नाइट्रोजन भी तीन के साथ शेयर करता है और बोरॉन भी तीन के साथ शेयर करता है। एलिमेंट्स आफ्टर एक्टिनियम को क्या कहा जाता है, ये ना आपकी यहाँ पे आप याद रखो कि एफ ब्लॉक है, क्या है, एफ ब्लॉक है, ठीक है, एफ ब्लॉक हम लिखते हैं ना एफ ब्लॉक। तो एक्टिनियम के बाद कौन सा एलिमेंट आता है, एक्टिनाइड्स आता है। मतलब एक्टिनियम में कौन सा एलिमेंट दूसरा पे है, यहाँ पे एक्टिनाइड्स आता है। परमाणु क्रमांक आठ वाले तत्वों की क्रमशः समूह संख्या और आवर्त संख्या, the group number and period number respectively of an element with atomic number eight. अब आठ एटॉमिक नंबर है यानी कि दो और छह, मैंने क्या बोला, जैसे ही ऊपर बढ़ जाए आपको प्लस कर दे जाना है। तो दो और छह का मतलब है आपने दस से प्लस कर दिया, सोलह आ गया। ये दो जगहें हैं, यानी कि पीरियड जो है वो कौन सा है, दूसरा है, और ग्रुप जो है वो कौन सा है, सोलहवां है। अब बताओ आ रहा है क्या आंसर, आ रहा है, एक ही ऑप्शन है जिसमें सोलह और दो लिखे हैं, बता दो जल्दी, सोलह और दो, सोलह और दो। और भाई शादी को तो सीरियस ले भाई, ऐसे कैसे कर रहे हैं, शादी पे कौन पढ़ता है, शादी वाले दिन कौन पढ़ता है, तुम शादी मनाओ, मजे करो, एंजॉय करो अपनी शादी, जिंदगी में दोबारा थोड़ी होगी, या जो दो चार करनी है शादियां तो इस बार पढ़ लेते हैं। भाई कैसी बात करने लग रहा है, शादी वाले दिन कौन पढ़ता है। मेरे ख्याल से तो तुम्हें आज भी नहीं आना चाहिए लाइव, तुम्हें आज भी अपनी शादी देखनी चाहिए।
चलिए यहाँ पे समझ आ गया, सोलह और दो, धीरे धीरे समझ आएँगी चीजें, ठीक है। देखना आप धीरे धीरे एकदम परफेक्ट हो जाएँगी ये वाली चीजें आपको। यहाँ पे ये बताओ, एक तत्व आवर्त दो है और समूह दो में है, an element belongs to period two and group two, कितना इजी है, एक और दो, ठीक है, ग्रुप है टू, यानी कि प्लस करने की जरूरत नहीं पड़ी होगी, ये दो, ये हो गया दो और दो चार, तो ये इसके बैलेंस इलेक्ट्रॉन के बारे में बताना है, the number of valence electron in the atom. तो बैलेंस इलेक्ट्रॉन इसमें कितने होंगे, जब चार टोटल है तो बैलेंस इलेक्ट्रॉन दो होंगे। बैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, आखिरी शेल में बचे हुए इलेक्ट्रॉन। अच्छा ये याद रख लो, बैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, बैलेंस इलेक्ट्रॉन किसे बोलते हैं, आखिरी शेल में, आखिरी शेल यानी कि कक्ष में बचे हुए इलेक्ट्रॉन्स, आखिरी कक्ष में बचे हुए इलेक्ट्रॉन्स को हम क्या कहते हैं, बैलेंस। तो यहाँ पे दो है ना, तो ये क्या हो गया, फिर वही है अगर ज्यादा होंगे तो माइनस भी करने पड़ेंगे, और ये तो दो करके यहाँ पे याद रखिए। आवर्त सारणी के तीसरे आवर्त में सबसे छोटा आकार वाला तत्व कौन सा है, in the third period of the periodic table the element having smallest size. तीसरे पीरियड की बात कर रहे हैं तो आप मुझे बताओ एलिमेंट जिसका सबसे छोटा साइज होगा वो क्या होगा। हाँ यही हो रहा होगा, ये जब फेरे ले रहे होंगे या उसके बाद के भी कई कार्यक्रम होते हैं, क्रियाएँ होती हैं, उनको भी करते समय यहाँ पे periodic table जो है वो चल रही होगी इनकी क्लास में। कैसे बच्चे मतलब जान पूछ के ना, मतलब जबरदस्ती का footage. In in the third period of the periodic table the element having, और ये, ये तुम्हारी शादी है कल, तुमको घर वालों ने छोड़ दिया कि भाई तू फोन पे रह, हम करेंगे शादी का इंतजाम, हमारे घर में हमारे लड़के की शादी है, तू बैठ, तू कोने में बैठ, तू फोन चला, और फोन में भी तू क्या देख, periodic table देख, जो एक क्लास चल रही है कहीं पे, है ना। तुम तैयारी से तुम्हें कोई मतलब नहीं है, तुम्हारी शेरवानी तुम्हें सही आ रही है उससे कोई मतलब नहीं, कल फिर ऐसे लपन झंडू बन के घूमना, ढीली ढीली ऐसे शेरवानी पहन के, भाई तुम्हारा टाइम है अभी शेरवानी वेरवानी ट्राई करने का, थोड़ा सा घर में ये जो खाने पीने की चीजें चल रही होंगी डिनर, उसको देखने का, ना कि तुम्हारा यहाँ periodic table मत देख भाई, इतना भी जरूरी नहीं है ना। चलिए बताइए, इस, अ, periodic table में, अ, अगर हम थर्ड पीरियड की बात करें तो सबसे छोटा एलिमेंट का साइज जो है वो क्या होगा, यहाँ पे आर्गन होगा। देखो ऐसे क्वेश्चन में आप ये देख लो, अगर आपको नोबल गैस दी गई है ना, <clears throat> ऐसे क्वेश्चन में अगर आपको नोबल गैस दी गई है तो वही आंसर होते हैं, राइट। आप यहाँ पे याद रखो कि ऐसे क्वेश्चन में नोबल गैसेस जो है ना वही आंसर होते हैं। एल्यूमिनियम प्लस थ्री का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा, एल्यूमिनियम प्लस थ्री, आंसर यहाँ पे ध्यान से देखना, एल्यूमिनियम प्लस थ्री का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, एल्यूमिनियम प्लस थ्री का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा। भाई मैं कितनी बार शादी करूँगी, हो गई शादी मेरी।
और हो, मतलब इतना कॉन्फिडेंस के साथ पूछते हैं ना, मैम आपकी शादी कब है, मतलब क्या पता मेरी हो गई हो तो तुम्हें पता है आजकल तो बहुत ही इजी है ना रहना। देखो आजकल पहले वाला वो नहीं है ना, पहले अगर हो रही है शादी तो मतलब वो दिखती भी थी, अब नहीं दिखती, अब नहीं जरूरत। चलो बताओ एल्यूमिनियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ऑफ ए एल थ्री, भाई आंसर ध्यान से दो। ए कैसे हो रहा है, ए कैसे होगा, दो आठ आठ पे कौन आ गया? अनुराग क्वेश्चन का आंसर ध्यान से दो भाई। एल्यूमिनियम सबसे पहले क्या है, एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर होता है तेरह। इसमें सबसे पहली चीज जो आज आपको करनी है ना, वो एक से लेके तीस तक एलिमेंट का जो नंबर है ना उनको लर्न कर लो। एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास जो है ना वो लर्न कर लो। यहाँ पे एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर है तेरह, मैंने लिखा दो आठ तीन, ये है एल्यूमिनियम का। लेकिन यहाँ ऊपर क्या लिखा है, ए एल प्लस थ्री, क्या लिखा है, A L plus three. A L plus three का मतलब है कि उसके एटॉमिक नंबर से आप तीन माइनस कर दो। जब प्लस होता है तो एटॉमिक नंबर से माइनस करते हैं और जब माइनस होता है तो प्लस करते हैं। थर्टीन माइनस थ्री, यहाँ पे लिख दो टेन। अब टेन का एटॉमिक विन्यास कितना होगा, खाली दो आठ, कितना हो गया दो आठ। इसमें सी आंसर आएगा ना, डी नहीं आएगा। समझ गए हो? दिक्कत हो तो बता देना, दिक्कतें अपने ऐसा दिल में नहीं छुपाना। वैसे आजकल ये हार्ट की कुछ ज्यादा परेशानियां हो रही है लोगों को। नोबल गैसों के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? नोबल गैसेस नॉन मेटालिक होती हैं, एटॉमिक फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं, नॉट ट्रू बताना है, सही नहीं है। They are radioactive in nature और जिनॉन सबसे रिएक्टिव होती है सारी नोबल गैसेस में। बताओ, जिनॉन सबसे रिएक्टिव होती है सारी नोबल गैसेस में। भाई इसको नहीं पढ़ना, इसको ना दुनिया के बच्चे पैदा कितने हुए हैं, शादी कब हुई है, भाई तू रोजगार ढूंढ। भाई दिनेश भैया आप रोजगार ढूंढिए, ठीक है, आप यहाँ पे पंचायती ना करिए कृपया करके। कुछ भी मतलब आप पढ़ाई के, पढ़ाई चल रही है, अगले बिना मतलब के क्वेश्चन। ऐसे आदमियों को एक बार में ही डिलीट ब्लॉक कर देना चाहिए, दोबारा मौका ही नहीं देना चाहिए। चलिए बताइए नोबल गैसेस के बारे में कौन सा सत्य। इधर एक ऐसा हो गया है कि इस ब्रह्मांड में ना एक ही चीज सच है, शादी, उसके अलावा और कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता। नॉलेज जाए तेल लेने, अपने को बस एक ही चीज से मतलब है। ये बताइए नोबल गैसेस के बारे में कौन सा सत्य नहीं है ना, ही इज ब्लॉक्ड, अब ही इज ब्लॉक्ड। सोचते हैं एक आध मौका दे देना चाहिए, क्या पता एक पढ़ने वाले बच्चे भी ऐसी चीजें पूछ लेते हैं, कुछ नहीं होता। लेकिन ये भाई तो अलग ही ब्लॉक्ड ब्लॉक ब्लॉक। चलिए बताइए नोबल गैसेस के बारे में कौन सी चीज सत्य नहीं है, नोबल गैसेस ट्रू नहीं है।
रेडियो एक्टिव होते हैं क्या? कौन सा नोबल गैस आपका रेडियो एक्टिव है? कोई रेडियो एक्टिव ऐसा है? कोई ऐसा नोबल एलिमेंट है जो रेडियो एक्टिव है? रेडियो एक्टिव कौन होते हैं? यूरेनियम, प्लूटोनियम, थोरियम, ये होते हैं रेडियो एक्टिव। नोबल गैसेस कभी भी रेडियो एक्टिव नहीं होती है और बाकी सारी स्टेटमेंट ठीक है। नॉन मेटेलिक होती है, एटॉमिक फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं। एटॉमिक फॉर्म का मतलब है कि कभी आप इनको प्लस माइनस नहीं कर सकते। कभी भी मैंने आपने आर्गन प्लस नहीं देखा होगा, कभी भी आपने नियॉन प्लस या नियॉन माइनस नहीं देखा होगा। जो नोबल गैसेस होती हैं उनके आयंस नहीं बनते हैं, ठीक है। नोबल गैसेस के आयन नहीं, नहीं बनते हैं। Identify the wrong sequence of the element. Nitrogen, phosphorus, arsenic, chlorine, bromine, iodine, copper. अच्छा, ये ग्रुप्स में लिखे हुए हैं, तो ग्रुप्स अभी जो है ना वो आपको शायद याद नहीं हुए हैं, तो इसको मैं बता दे रही हूँ। आपके जो एलिमेंट्स हैं उनको कैसे भरते हैं? कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम। देखो ये गलत क्यों है? क्योंकि कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम होता है, ठीक है। ये पहला वाला तो इसलिए गलत है। Wrong sequence, identify the wrong sequence of element in the group, ये रॉन्ग है। उसके बाद कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम, अच्छा इन्होंने किसी और पॉइंट ऑफ व्यू से लिखे हैं, बी आपका रॉन्ग है ना। कॉपर, ये रिएक्टिविटी के हिसाब से है, ठीक है, ये रिएक्टिविटी के हिसाब से है, रिएक्टिविटी के हिसाब से ये सारे के सारे क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन सारे रिएक्टिविटी सीरीज के हिसाब से हैं, कौन कितना रिएक्ट करता है, ठीक है। तो calcium, strontium, barium, copper, silver और एजी, ये गलत लिखा हुआ है। यहाँ पे कैसे होना चाहिए? कॉपर, सिल्वर और फिर एयू होना चाहिए, ठीक है। तो बी वाला जो है वो यहाँ पे गलत है। इसको समझने के लिए आपको टाइम लगेगा। अभी इसको मेरे को आप पांच छह क्लासेस दो periodic table की, तब आपको समझ आएगा। इनमें से कौन सा एटॉमिक नंबर बेसिक ऑक्साइड बनाएगा, ये मैं आपको पहले बता देती हूँ ताकि आंसर आप बता पाओ। देखो बेसिक ऑक्साइड क्या हो गया? बेस। बेस क्या होता है? कौन सा बेस है ये? क्षार वाला। क्षार वाला एक चीज बेसिक होती है या फिर एसिडिक हो सकती है। एसिडिक होगा अम्लीय, एसिडिक क्या होता है? अम्लीय। तो आपको याद रखना है कि जितने भी मेटल होते हैं वो सारे बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं, क्षारीय। जितने भी नॉन मेटल होते हैं, अधातु, वो सब क्या बनाते हैं? वो एसिडिक ऑक्साइड बनाते हैं। तो मेटल हमेशा बेसिक ऑक्साइड ही बनाएगा और नॉन मेटल हमेशा एसिडिक ऑक्साइड ही बनाएगा। अब ये एटॉमिक नंबर जो बेसिक ऑक्साइड बनाएगा, इसका मतलब ये मेटल होना चाहिए, तभी ये बेसिक बनेगा। सात क्या है? नाइट्रोजन, नाइट्रोजन नॉन मेटल है। सत्रह क्या है? क्लोरीन है, क्लोरीन नॉन मेटल है। छठा क्या है? कार्बन, कार्बन नॉन मेटल है। बचा ट्वेंटी, ट्वेंटी कैल्शियम है, कैल्शियम जो है वो मेटल होता है, ठीक है, कैल्शियम मेटल होता है। तो जो मेटल होगा वो बनाएगा बेसिक ऑक्साइड। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, अगर एक ही बार में समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इसको आगे भी पढ़ेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे भी बता दे रही हूँ दोबारा।
एटॉमिक नंबर, ये सब रेगुलर पढ़ने से होता है। आप पहले सॉल्यूशन पढ़ो, फिर फिर पढ़ो आप एटम्स का स्ट्रक्चर, फिर आप पढ़ो एसिड बेस, फिर आप पढ़ो केमिकल रिएक्शन, फिर जाके periodic table. तो ये क्वेश्चन की समझ पूरी केमिस्ट्री की समझ है। जब तक पूरा केमिस्ट्री का एक एक चैप्टर समझ नहीं आए, आप में से अगर एक परसेंट भी कोई बच्चा हल्का ले रहा है ना कि थ्योरी हमको नहीं पढ़नी है, बिना थ्योरी के भी हम कर लेंगे, तो बहुत गलत कर रहे हो, आपको देखना पड़ेगा चीजें। An element with atomic number कौन? बेसिक, फिर से लर्न कर लीजिए, बेसिक ऑक्साइड कौन बनाते हैं? मेटल बनाते हैं। बेस क्षार जो होता है वो मेटल होता है। एसिडिक, इसी क्वेश्चन में अगर मैंने एसिडिक ऑक्साइड पूछा होता तो आपके पास ऑप्शन में नॉन मेटल होता और आंसर भी नॉन मेटल होता। तो बेसिक कौन बनाएगा? मेटल। बेसिक कौन बनाएगा? मेटल। मेटल जो है वो क्या है? बीस, कैल्शियम, कैल्शियम मेटल है, ठीक है, कैल्शियम मेटल है। 81 क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा तत्व को पौधे में सूक्ष्म पोषक या माइक्रोन्यूट्रिएंट जाना जाता है? इतना कौन पढ़ता है? आप ही को पढ़ना पड़ेगा, और इतना नहीं पढ़ेंगे तो भूल जाइए कि railway का ग्रुप डी भी क्लियर होगा। सीधी सी बात है, कड़वी बात है, लेकिन सीधी बात है। आप याद रख लीजिए, अगर ये सारी चीजें जो मैं पढ़ा रही हूँ वो हो सकता है आपको आज समझना है, लेकिन अगर दो महीने केमिस्ट्री पढ़ा या नहीं पढ़ा और यहीं की यहीं छोड़ दिया तो याद रखिए कि ये ग्रुप डी भी क्वालिफाई करना मुश्किल हो जाएगा। एएलपी तो बहुत दूर की बात है, एएलपी तो बहुत दूर है। अगर ये क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं ना तो ग्रुप डी भी भूल जाइए, राइट। समझिए चीजों को, ध्यान दीजिए, सीरियस होके पढ़िए। माइक्रोन्यूट्रिएंट जिंक याद रखिए, जिंक का एटॉमिक नंबर कितना होता है? तीस। का ट्रांजिशन एलिमेंट का पहला आखिरी element. In which group of the modern periodic table are halogen placed? Halogen कौन से ग्रुप में रखे गए हैं? सत्रह। हेलोजन कौन कौन से हैं? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। फ्लोरीन नौ, सत्रह, क्लोरीन, ब्रोमीन थर्टी फाइव और आयोडीन का एटॉमिक नंबर फिफ्टी थ्री। सब कुछ समझ नहीं आएगा, लेकिन बहुत कुछ आज की क्लास से समझ आ जाएगा। सब कुछ नहीं समझ आएगा, लेकिन बहुत कुछ समझने में आपको यहाँ पे हेल्प भी मिलेगी। सेवनटीन याद रखिए, periodic table हेलोजन यहाँ पे सेवनटीन, ठीक है। द्वितीय आवर्त के तत्वों को क्या कहा जाता है? सेकंड पीरियड में जो एलिमेंट रखे हैं उनको हम क्या कहते हैं? सेकंड पीरियड पूछा है, ग्रुप नहीं पूछा। फर्स्ट हो गया हाइड्रोजन और हीलियम वाला, है ना। दूसरा कौन सा हो गया? लिथियम वाला। Lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, इनको सेकंड पीरियड कहते हैं। सेकंड पीरियड के एलिमेंट को क्या कहा जाता है? ब्रिज एलिमेंट कहा जाता है, सेतु तत्व। ये ग्रुप डी का क्वेश्चन है। आप में से एक परसेंट भी बच्चा अगर ये सोचता है कि ये क्वेश्चन जान के मुश्किल किए जा रहे हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ कि आज ये 200 क्वेश्चन जो आप कर रहे हो, इसमें से लगभग 180 क्वेश्चन जो है वो सिर्फ ग्रुप डी के हैं।
सिर्फ और सिर्फ ग्रुप डी के क्वेश्चन है, ठीक है, सिर्फ ग्रुप डी से नहीं भाई, ALP आपको लग, ओवरऑल पेपर देखो ना, खाली ग्रुप डी की बात करोगे क्या यहाँ पे, या खाली periodic table की बात करोगे? आपसे ग्रुप डी अगर नहीं निकले तो क्या मजाल है कि आप ALP निकाल लोगे। ALP तो फिर बहुत टफ है। ब्रिज एलिमेंट्स कहा जाता है, सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स को ब्रिज एलिमेंट कहते हैं। बेरिलियम, बोरॉन, ये दोनों ब्रिज एलिमेंट्स बनाते हैं। सर्वाधिक विद्युत धनात्मकता इलेक्ट्रोपॉजिटिव हेलोजन कौन सा होगा? द मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव हेलोजन कौन सा है बताइए? द मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव हेलोजन कौन सा है? देखो ये सीक्वेंस में लिखे हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, यही सत्रहवां ग्रुप पड़ता है। फ्लोरीन नाइन अभी बताया मैंने, क्लोरीन सत्रह, ब्रोमीन पैंतीस और आयोडीन जो है वो फिफ्टी थ्री। आप याद रखो पूरी periodic table में अगर एक तत्व ऐसा है ना जिसके पास सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स अट्रैक्ट होते हैं वो है fluorine. Fluorine is the most electronegative. Electronegative का मतलब होता है कि एक एलिमेंट जिसके पास दूसरे एलिमेंट इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ आकर्षित करने की क्षमता, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचने की क्षमता जो है वो क्या कही जाती है? इलेक्ट्रॉन नेगेटिव कही जाती है, विद्युत ऋणात्मकता कही जाती है, ठीक है। विद्युत ऋणात्मकता अगर फ्लोरीन की सबसे ज्यादा है तो इसका मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव जो, अ, अगर फ्लोरीन है सबसे ज्यादा तो आयोडीन जो है वो क्या होगा? सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर आपका डी रहेगा, आयोडीन। आधुनिक आवर्त नियम किसके द्वारा दिया गया था? Modern periodic, modern periodic law किसके द्वारा दिया गया था? मॉडर्न, सॉरी मॉडर्न लिखा है तो मोजले जी आ जाएँगे। निम्नलिखित में से कौन सा उपधातु नहीं है? Which of the following is not a metalloid? देखिए हमारी प्रॉब्लम ये है, ये सबकी प्रॉब्लम है, खाली आपकी नहीं है। हम लोग इजी क्वेश्चन को थोड़ा सा ज्यादा फोकस करने की कोशिश करते हैं, जहां पे हम ये, और ये पूरे यूट्यूब का है, आप देख लो जहां पे भी यूट्यूब में जो जनता, जो टीचर, जो भी आपको ऐसा पढ़ा रहा होगा जो इतना इजी होगा कि अगर पचास क्वेश्चन कराए और आपको पचास के पचास आते हैं तो आप इतने खुश हो जाओगे ना, आपको लगेगा वाह मुझे तो सब आता है और ये टीचर भी बहुत अच्छा है, है ना। लेकिन इसी ट्यूब, इसी यूट्यूब की एक गलत बात है कि जहां पे कोई ढंग से पढ़ा रहा हो या कुछ मुश्किल कॉन्सेप्ट को लेके आ जाए ना, तो बच्चों को लगता है देख हमें नहीं आ रहा ना, इसका मतलब ना ही नहीं आता है और ना ही ये एग्जाम में आता है। वही बच्चा क्वालिफाई कर पाता है जो समझता है कि कौन क्या आपको पढ़ा रहा है, किस लेवल पे आके पढ़ा रहा है और चीजें आपकी एग्जाम में कितनी जाएंगी, ये बात याद रखना। बोरॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ठीक है, चार ही हो गए आर्सेनिक। उसके अलावा एंटीमनी, टेल्यूरियम और पोलोनियम। एंटीमनी, टेल्यूरियम और पोलोनियम। आगे ना इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले हैं तो आप पहले ही लर्न कर लो। एंटीमनी के लिए हम क्या लिखते हैं, हमारा सिंबल एस बी लिखते हैं। टेल्यूरियम के लिए ये, पोलोनियम के लिए पी ए, पी ओ। तो हमारे पास कितने टोटल मेटलॉइड हैं, कितने टोटल मेटलॉइड हैं, कितने टोटल मेटलॉइड हैं, वो है आपके पास सात। कितने टोटल मेटलॉइड हैं, वो है सात। ठीक है, कितने टोटल मेटलॉइड हैं, वो है सात। Which of the following is not a metalloid लिखा है, तो टोटल सात है, मैंने नीचे लिख दिए boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम। याद रखिए कि टिन जो है ये आपका मेटलॉइड नहीं है। टिन जो मेटलॉइड, टिन जो है ना वो मेटलॉइड है ही नहीं। याद रखिए tin is not an metalloid. Learn कर लीजिए, आगे और भी क्वेश्चन आएँगे। Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम, एंटीमनी और tellurium. Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम, ये जो है ना वो आपके इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब एक चीज मैं आपको इसी बात पे यूट्यूब का सेशन चलने, यूट्यूब की बात चली है तो मैं एक और चीज बताती हूँ आपको। ज्यादातर टीचर यूट्यूब पे ना इजी इजी चीजें कराते हैं, उनको लगता है अच्छा सबसे इजी क्या है, मैं आपको ह्यूमन बॉडी से कुछ कराऊं, डाइजेस्टिव सिस्टम करा दूं, या फिर मैं आपको कोई ऐसा टॉपिक करा दूं जो बहुत ही ईजी है, है ना, तो उन्हें लगता है अच्छा ये टीचर ठीक है क्योंकि जो ये पढ़ा रहा है हमें समझ आ रहा है। जबकि आप ये नहीं समझ रहे हो कि मैं बायो में ह्यूमन बॉडी से कुछ भी रिलेटेड आपको पढ़ाऊंगी, एक नए बच्चे को उसको भी समझ आएगा। द वे मैंने जिस मोमेंट उसको periodic table पढ़ा दी या जिस मोमेंट मैंने उसको बायो का टिश्यू पढ़ा दिया, आधी चीजें समझ नहीं आएंगी, तो उन्हें लगता है यार ये कुछ नहीं समझा पा रहा। आप यकीन मानिए और आप याद रखिए, जो पर्सन आपके लिए यूट्यूब पे मुश्किल चीजें लेके आ सकता है ना, एक्स वाई जेड पूरा यूट्यूब छान लीजिए, मैं अपनी तो बिल्कुल नहीं बोल रही, मैं तो इजी भी कराऊंगी मुश्किल भी कराऊंगी, यूट्यूब पे मैं बहुत कुछ कराऊंगी, लेकिन जो भी आपको मुश्किल चीजें करा रहा है, जो आपको मान लो ऐसा कॉन्सेप्ट समझा रहा है जो शायद मुश्किल है और कुछ ही बच्चों को समझ आ रहा है, लेकिन वो फिर भी पढ़ा रहा है, इसका मतलब वो चाहता है एक मास नंबर ऑफ पीपल ना चीजों को समझे। तो ट्रस्ट बेनिफिट जो है ना, ट्रस्ट जो है ना, आपको ऐसा ही याद रखिए। आ, बाकी चीजें जरूरी नहीं है, बाकी चीजें सब लाइफ में चलती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम, ठीक है, ये याद रखिए, आपका डी जो है वो आंसर होगा। Most heat resistant material in the world, विश्व में सबसे अधिक गर्मी ऊष्मा प्रतिरोधी सामग्री कौन सी? अब जैसे देखो फिजिक्स का लाइट चैप्टर ले लो, फिजिक्स केमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? Periodic table. थ्योरी वाइज नहीं पढ़ाएंगे, क्वेश्चन सबको ही दे देगा, लेकिन थ्योरी नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि पता है थ्योरी मुश्किल है। फिजिक्स का लाइट चैप्टर, पूरा लाइट चैप्टर होने में कम से कम चार से पांच घंटे लगते हैं, कोई नहीं कराएगा, और वो तो बिल्कुल भी नहीं कराएगा जो कॉन्सेप्ट टफ होगा, उसको छोड़ेंगे, स्किप करेंगे। पता है ना, इजी चीजों से बच्चे आएँगे, मुश्किल चीजों से नहीं आएँगे, जबकि एग्जाम में हमेशा मुश्किल चीजें आती हैं। इसीलिए तो 90% बच्चा फेल हो जाता है, क्योंकि उसको कभी ढंग की चीजें पढ़ाई नहीं गई हैं भाई, है ना। चलिए बताइए, most heat resistant material in the world, सबसे ज्यादा अधिक गर्मी प्रतिरोधी सामग्री कौन सी है? और इसी चीज को यूज किया जाता है फायर एक्सटिंग्विशर की जो कपड़े बनते हैं उनमें, या बॉम्ब स्क्वाड देखें आपने, अभी हाल ही फिलहाल बॉम्ब भी फट गया, आपको पता ही होगा, है ना, बॉम्ब भी फट गया। तो जो बॉम्ब स्क्वाड होते हैं ना, बॉम्ब स्क्वाड, वो, अ, क्या चीज के कपड़े पहनते हैं या क्या चीज इस्तेमाल की जाती है? टेंटेलम कार्बाइड करके याद रखिए, ठीक है, टेंटेलम कार्बाइड। टेंटेलम कार्बाइड जो है वो सबसे ज्यादा हीट रेजिस्टेंट होता है, अगर आप दुनिया में सारी चीजों को मिला लो तो। ये, अ, टेंटेलम कार्बाइड और हेफनियम, हेफनियम कार्बाइड भी याद रखिए, हेफनियम कार्बाइड एक और होता है, दोनों लर्न कर लीजिए। टेंटेलम की जगह अगर हेफनियम आया तो भी आप आंसर कर पाएँगे। टेंटेलम कार्बाइड और हेफ-, हेफनियम कार्बाइड, ये दो चीजें ऐसी हैं जो हीट रेजिस्टेंट, और कितनी पता है कितनी लर्न कर लो, 4000 डिग्री सेंटीग्रेड, 4000 डिग्री सेंटीग्रेड की भी हीट ये ले सकती हैं, इसीलिए बॉम्ब स्क्वाड को यही, अ, ड्रेस वगैरह इसी चीज की ड्रेस बनाई जाती है ना। ये बताइए, which is the most electropositive element, सर्वाधिक विद्युत धनात्मकता कौन दिखाता है, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव कौन होगा? इलेक्ट्रोपॉजिटिव जो लेफ्ट साइड में रखा हुआ है, फ्लोरीन लेफ्ट साइड में है नहीं, सोडियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम, ये तीन है जो लेफ्ट साइड में रखे हैं। इसमें से सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन होता है? Potassium. Potassium is the king of reaction element, ये सबसे ज्यादा एलिमेंट्स को दिखाता है। अब देखो, आ, ये एक खाली वेसल है जिसमें पानी भरा था, ये इतना रिएक्टिव होता है कि अगर भरे हुए एक बड़े से वेसल में आप एक चुटकी, अ, पोटेशियम डाल दोगे ना तो इस तरीके से फटेगा, बर्तन तो जाएगा ही जाएगा, पूरा पानी। और अगर आपने खुले में सी, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium को रख दिया है तो इनको रखते ही हवा में आग लग जाती है। इसीलिए मैंने बोला कि सोडियम को आप हाथ पे नहीं रख पाओगे, द मोमेंट आप इसको हाथ पे रखोगे आपका हाथ जल जाएगा। सोडियम जैसे ही खुला रहता है ना, ये हवा में जल जाता है। आपने कभी पानी पे आग लगी देखी है? मूवीज में देखा होगा ना, पिक्चरों में आपने देखा है कि पानी पे आग लगा दी, आग लगा दी पानी में, है ना, एक गाने की लाइन भी है ये। तो पानी पे अगर आग लगी होती है तो पानी पे आग किसकी वजह से लगी होती है? सल्फर की वजह से। <clears throat> पानी पे आग किसकी वजह से लगी है? सल्फर की वजह से। तो आप पानी लो, उस पे सल्फर बिछा दो, अपने आप ही आग लग जाएगी। इसीलिए ये जो पोटेशियम और सोडियम है ना, ये तो बहुत ही रिएक्टिव होते हैं और मिलते भी बहुत ज्यादा है। इनको हमेशा कैरोसिन के अंदर रखा जाता है। कैरोसिन जो होती है वो ऑक्सीजन को पास नहीं होने देती है, और जैसे इनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी इसमें आग लग जाएगी। तो ये बहुत तेज रिएक्टिव होते हैं और पानी डालने पे तो बहुत ही तेज होते हैं, ठीक है।
The gas that fill the electric bulb, electric bulb में कौन सी गैस भरी जाती है? नाइट्रोजन। और इलेक्ट्रिक बल्ब के तार किसकी बनी होती है? टंगस्टन की। आधुनिक आवर्त सरणी के छठे आवर्त में टोटल कितने मौजूद हैं एलिमेंट? सिक्स्थ पीरियड। अच्छा अब ये क्वेश्चन आएगा, पहले में कितने हैं, दूसरे में कितने हैं, तीसरे में कितने हैं, चौथे में कितने हैं, पांचवें में कितने हैं, छठे में कितने हैं और सातवें में कितने हैं। आप बोलोगे ये कैसे लर्न करना है मैम, ये तो बहुत ही मुश्किल है। कोई मुश्किल नहीं है, लर्न करो ऐसे, दो आठ आठ अठारह अठारह बत्तीस बत्तीस, बस हो गया लर्न। अब आपसे पहले में पूछेंगे तो दो, दूसरे में पूछेंगे यहाँ पे आठ, तीन में आठ, चार में अठारह, पांच में अठारह, छह में बत्तीस और सात में बत्तीस, ठीक है। अभी ये बताओ, अच्छा जिनका क्लास नहीं है वो आप याद रखिए कि आप जिनका नेट खत्म हो गया है या जिनको भूख लगी है, आप लोग के लिए एक चीज हो सकती है, आप पॉज कर सकते हो, अपना खाना वाना खा लो, अपना फोन चार्ज कर लो, ऐसा कुछ कर लो आराम से, ठीक है। और नेट खत्म हो गया तो कल देख लो सुबह क्लास, और तो क्या ही कर सकते हैं, है ना। तो ये पूरा पार्ट मैं आज ही कंप्लीट कराऊंगी क्योंकि फिर गड़बड़ हो जाएगी। आगे के क्वेश्चन इजी है और फटाफट हो जाएंगे, ठीक है। तो दो आठ ये लर्न करना है। तो पीरियड नंबर वन में कितने, दो, दो तीन में कितने, आठ आठ, चार पांच में अठारह अठारह एलिमेंट्स हैं और छह और सात में बत्तीस। आपसे पूछा है कि how many elements are present in sixth period. Sixth period में कितने हैं, तो सिक्स्थ कहाँ पे, ये रहा, सिक्स्थ में कितने हैं, बत्तीस हैं। कितने हैं, बत्तीस। अब ऐसे क्वेश्चन और भी आएंगे, कर पाओगे यहाँ पे? चलो, consider the following statement. In modern periodic table the number of period is seven. इसे क्या हो गया, हिंदी गड़बड़ हो गई। मॉडर्न periodic table में नंबर पीरियड के कितने हैं, सात है। In modern periodic table groups के कितने, अठारह है। The long form of periodic table was developed by Range और वार्नर। रेंज और वार्नर कौन है, मैंने तो बताया नहीं अभी तक आपको एक बार भी। रेंज और वार्नर पढ़े आपने अभी तक? नहीं पढ़े ना आपने, तो याद रखिए कि यहाँ पे वन और टू ठीक है, रेंज और वार्नर तो कोई साइंटिस्ट ही नहीं है। मॉडर्न मॉजले ने कंप्लीट की थी। ये गड़बड़ की हो गया भाई, हिंदी की गड़बड़ हो गई, हिंदी काई के लिए गड़बड़ हो गई। चलो हिंदी वाले जो है ना वो आप अपने लेवल पे कर लेना। Which group has no metal, ऐसा कौन सा ग्रुप है जिसमें कोई भी मेटल नहीं है, कोई भी धातु नहीं है, ग्रुप की बात हो रही है। पहले में है, थर्ड में है, सेवंथ में है, सेवंथ बी। अच्छा ये मेंडलीव के हिसाब से दिया हुआ है, तो मेंडलीव के आ, याद रखिए इसमें सेवंथ ए में कोई भी मेटल नहीं है, सब नॉन मेटल। ये क्या हो गया? How many elements are there in the fifth period, ये बता दो। पांचवें पीरियड में कितने एलिमेंट, पांचवें पीरियड में टोटल कितने एलिमेंट्स होते हैं? अब पांचवा कैसे गिनना है? दो आठ आठ अठारह अठारह बत्तीस बत्तीस, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, अठारह हो गया। पांचवें में कितने हैं? अठारह हो गया, ठीक है। In period the elements are arranged in the order. Elements जो हैं वो किस तरीके से अरेंज्ड है, अरेंज कैसे हैं? Increasing charge in nucleus, increasing charge in nucleus. अरे बाप रे, ये तो गड़बड़ी हो गया। अच्छा देखते हैं यहाँ पे कहाँ पे हिंदी ठीक आ रही, क्यों हो गया ऐसे?
ये हिंदी ठीक करके मैं आपको ये दोबारा कराती हूँ, है ना, नहीं तो ये गड़बड़ है, ये हिंदी ठीक करके ही करा पाएँगे, आधी बच्चे बेचारे हमारे समझ ही नहीं पाएँगे। अच्छा, हंड्रेड क्वेश्चन करा के मैं छोड़ रही हूँ, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन करा के छोड़ रही हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट सेशन ले लेंगे अपन, इतना ही करो। वैसे भी कुछ बच्चे बेचारे बड़े परेशान हैं कि इतनी लंबी क्लास नहीं लेना। इनकी हिंदी ठीक करके मैं आपको दोबारा ये क्लास कराती हूँ। आप अभी सौ तक क्वेश्चन के आंसर दे दो, हंड्रेड तक आंसर दे दो, तो एटलीस्ट फर्स्ट हंड्रेड हो जाएँगे मेरे पास, तो मैं आपको सौ तक करा देती हूँ, है ना। Increasing charges in the nucleus, कोई बात नहीं। एलिमेंट इन ग्रुप वन, जो ग्रुप वन में एलिमेंट है उनको क्या कहा जाता है? ग्रुप जीरो, डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक। टोटल मिला के आपके पास यही है, है ना। तो आप इनको कैसे अरेंज करोगे? यहाँ पे ग्रुप वन ए के अंदर आपके एल्कली मेटल कहे जाते हैं, ग्रुप जीरो में आपके इनर्ट गैसेस हैं, डी ब्लॉक जो है वो इनर ट्रांजिशन, ये सॉरी डी ब्लॉक आपका इनर ट्रांजिशन एलिमेंट है और एफ ब्लॉक जो है वो आपका इनर ट्रांजिशन है। तो आपका पहला हो गया दो, फिर हो गया एक, फिर हो गया चार, फिर हो गया तीन, ठीक है, दो एक चार तीन, यानी कि ए जो है वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। पहले हंड्रेड पूरा कर लो यार, पहले हंड्रेड पूरा कर लो। Which one of the following properties changes with valency? Valency के अगर हमारी वैलेंसी चेंज हो रही है तो हमारी प्रॉपर्टी जो है, अगर हमारी वैलेंसी चेंज हो रही है तो हमारा क्या चेंज होगा? वेट चेंज होगा। कौन सा weight? Equivalent weight, atomic weight नहीं, इक्विवेलेंट वेट चेंज होगा। Which of the following is an element which never exhibit positive oxidation state in any of its compound, compounds? इनमें से ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो चाहे आप किसी के भी साथ, किसी भी कंपाउंड के साथ रिएक्ट करवा लो, लेकिन कभी भी, कभी भी यहाँ पे क्या होगा, पॉजिटिव जो है ना ऑक्सीडेशन नहीं दिखाएगा। तो आप फ्लोरीन याद रखो, फ्लोरीन जो है वो इतना ज्यादा नेगेटिव है। देखो ये आदमी उन नेगेटिव लोगों में से है जिनको आप बहुत अच्छी बात भी बताओगे ना, वो उसमें भी क्या करेगा, वो इसमें भी क्या करेगा, कुछ ना कुछ नेगेटिव निकाल देगा। एक फ्लोरीन एक ऐसा एलिमेंट है उस बुरे आदमी की तरह, एक नेगेटिव आदमी की तरह, जिसको देखते ही, जैसे मैं मतलब ये बात बोलना नहीं चाहती, पर हमारे यहाँ एक हेड है, है ना, मतलब एक साइंटिस्ट है जो सीनियर है काफी और हेड है एक डिपार्टमेंट की, उनके लिए लोग लिटरली ये बोलते हैं भाई ये तो दूर से दिख जाए ना तो भी नेगेटिविटी झलकती है। ये फ्लोरीन उसी लेवल का आदमी है, काफी नेगेटिविटी ना झलका रहा है ये। The ionization potential of nitrogen is, nitrogen की आयनाइजेशन पोटेंशियल, ये पता नहीं उल्टा लिखा है, ये इसका अलग चलता है, जबकि पहले सौ क्वेश्चन का और बाद के सौ क्वेश्चन का फॉन्ट सेम है, दोनों का फॉन्ट सेम है, लेकिन इसका ये उल्टा ही चल रहा है भाई, ये अलग नहीं मानता।
आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है? ये मिनिमम एनर्जी है जो कोई इलेक्ट्रॉन अपने न्यूक्लियस से या जब इलेक्ट्रॉन को ले रहे हैं, minimum energy required to remove, है ना। आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है? अपने अंदर से एक इलेक्ट्रॉन को निकालने की जो क्षमता है वो आयनाइजेशन एनर्जी कही जाती है। तो जो नाइट्रोजन की आयनाइजेशन एनर्जी है वो हमेशा ऑक्सीजन से ज्यादा होगी, greater than that of oxygen. देखो आपको ये चैप्टर करने के सिर्फ दो ही तरीके हैं, या तो जो मैं कराती जा रही हूँ उसको समझते जाओ, नहीं तो क्या करो, नहीं तो क्या करो कि मैं आपको साढ़े चार सौ क्वेश्चन दूँगी periodic table के यूट्यूब पे। आप पूरा पूरा यूट्यूब छान लो और कोई भी सिंगल मुझे science का टीचर बता दो जो आपको सिर्फ periodic table पे यूट्यूब पे फ्री में बिना किसी बात के, मतलब आप क्वालिफाई हो जाओ, ये बात है, उसके साढ़े चार सौ क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं। periodic table के मैं आपको साढ़े चार सौ क्वेश्चन दूँगी और इस पूरे वीडियो में, मतलब आगे पूरे हफ्ते में सुबह में एक सेशन आएगा थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, जहां पे ना मैं आप लोगों के लिए ये थ्योरी भी अरेंज करती हूँ, मतलब हम थ्योरी भी पढ़ेंगे। तो ये इसका सेकंड सेशन भाई अगले वीक हो जाएगा, ठीक है। इसका सेकंड सेशन फ्राइडे ही कर लेंगे, ज्यादा दूर नहीं करेंगे। आप सौ क्वेश्चन तब तक आराम से रिवाइज कर लो, दो तीन दिन में इसका दूसरा सेशन भी कर लेते हैं, दो तीन दिन में ही कर लेते हैं। periodic table का दूसरा सेशन कल तो कोई क्लास नहीं है, कल नहीं करेंगे, आ, ये ना आ, कल छोड़ दो, सौ क्वेश्चन पढ़ने में आपको टाइम भी लगेगा, तो वेडनेसडे को या फिर थर्सडे को हम दूसरा सेट जो है वो कर लेंगे, ठीक है। दूसरा सेट जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम की क्लास है आपकी मंडे को, टिश्यू और सेल मुश्किल चैप्टर देखो मैं आपको पहले ही करा चुकी हूँ, है ना, तो मेरी बात मेरे पे लागू नहीं होगी, मैं मुश्किल चैप्टर करा चुकी हूँ। यहाँ पे ये डाइजेस्टिव सिस्टम और ग्लैंड्स की दो क्लासेस ले लेते हैं, फिर तीसरी क्लास बाकी के सौ क्वेश्चन की ही मैं आपको करा दूँगी। तो ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के साथ मेरा जो है फाउंडेशन बैच चल रहा है, तो जिन लोग को क्वेश्चन करने हैं, थ्योरी नहीं करनी है, उन लोग के लिए जरूरत नहीं है। लेकिन आपको लगता है भाई अपने को थ्योरी समझ ही कोई नहीं आ रही, क्या करें, थ्योरी तो समझ ही नहीं आ रही, तब जो है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आप फाउंडेशन बैच से ज्वाइन कर सकते हो। और ई बुक्स इसमें आपको बायो की मिल जाएँगी, फिजिक्स और केमिस्ट्री की मिल जाएँगी, जिसमें सारे क्वेश्चंस आपके कवर किए हुए हैं, तो वो आपके टॉपिक कंप्लीट होने के बाद मिलती है। Class24 पे रेलवेज के अंदर जाइएगा और वहां पे आपको फाउंडेशन क्लास दिखेगी। तो आज के लिए भाई देखो सॉरी भी, क्योंकि दो सौ क्वेश्चन का बोला था, दो सौ क्वेश्चन तो नहीं हुए, ये क्वेश्चन अलग ही दिशा में जा रहे हैं, ये अलग उल्टे भाग रहे हैं। तो मैं एक बार इसको पूरा लेके आती हूँ चीजें। अंगद एक बार आपका केमिस्ट्री का periodic table पूरा हो जाए। periodic table का मतलब है कि मैं आपको पहले ये क्वेश्चन सौ क्वेश्चन किए, अब नेक्स्ट वीक जो है वो थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे चार दिन जो है वो थ्योरी के पीडी थ्योरी के वीडियो आएँगे, उनको आप देखना। फिर हम ये क्वेश्चन सौ बचे हुए दोबारा करेंगे और फिर उसके बाद मैं आपको ट्रेंड्स पढ़ाऊँगी periodic table के, उसके बाद फिर हम कुछ क्वेश्चन करेंगे। तो ऐसे करके periodic table आपकी दो से तीन हफ्ते लगा लेगी, ठीक है, दो से तीन हफ्ते periodic table अभी आपकी होने में कंप्लीट लगा लेगी। उसके बाद मैं फिजिक्स का लाइट चैप्टर आपको कराऊँगी, ठीक है।
फिजिक्स के फॉर्मूले कराऊँगी पहले, एक क्लास में सारे फॉर्मूले, फिर जो है ना मैं आपको यहाँ पे फिजिक्स के जो है ना वो लाइट चैप्टर भी कंप्लीट कराऊँगी। तो जो जो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो बच्चों को समझ नहीं आती, मुश्किल टॉपिक हैं या जहाँ से एग्जाम क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, वो सब मैं आपको कंप्लीट करा दूँगी, ठीक है। अभी।